गुड इवनिंग सर ये लेक्चर आने में टाइम क्यों लग गया? क्योंकि कुछ बच्चों का ये कहना था कि सर जो प्रेजेंटेशन आप करवा रहे हो आईसीएआई का स्टडी मटेरियल से उठाया गया है। It means जो मैंने डेरिवेटिव में करवाया है वो आईसीएआई के सजेस्टेड आंसर है, उसको एज it is लिया। मतलब प्रेजेंटेशन जो मैं लिखवाता हूँ ना वैसा वाला प्रेजेंटेशन नहीं था। तो बच्चों का ये कहना कि सर मज़ा नहीं आया उसमें, मतलब जो आप प्रेजेंटेशन करवाते हो, जो आपने हमें क्लास में लिखवाया है, सेम चीज़ें का अगर आप रिवीजन करवा दोगे तो बहुत अच्छा होगा। और बाकी मैं भी सोचा कि ये बहुत सही एडवाइस है जो मुझे दी गई है। और सीरियसली मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर दिया था इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का, अब उसको ना अपलोड करते हुए मैं फिर से रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि वाकई बहुत अच्छी सलाह थी और अच्छा लगता है ऐसी सलाह कोई मुझे देता है तो। तो अब जो रिवीजन वीडियो होने वाले हैं उसमें जो सॉल्यूशन जो दिया रहेगा, it means मैं कुछ नहीं, जो मेरे नोट्स है उसी से मैं रिवीजन करवा रहा हूँ, मैं आईसीएआई के सॉल्यूशन नहीं ले रहा हूँ। आंसर मैच हो गए और प्रेजेंटेशन हमारा ज़्यादा अच्छा आईसीए, इसमें तो कोई शक की बात नहीं। तो स्टार्ट करें। यस, टेस्ट पेपर डिस्क्रिप्शन में है किस चीज़ का, Derivatives का। अगर है दम तो टेस्ट पेपर देकर बताओ, ठीक है, सॉरी। और साथ में आप एक काम कीजिए, अब टेस्ट पेपर, आप टेस्ट पेपर है आप बना तो लोगे, लेकिन दिक्कत ये है कि सर इसको चेक कैसे करें, हमारा प्रेजेंटेशन कैसा अच्छा, अच्छा है या बुरा, ये कौन बताएगा, मैं बताऊंगा। आप बस एक काम कीजिए, मैं क्लास के लास्ट में एक नंबर दूंगा, उस नंबर पे व्हाट्सअप कर दीजिएगा, टेस्ट पेपर लिखकर मुझे व्हाट्सअप कर दीजिए, मैं बाकायदा चेक करके, बस थोड़ा सा टाइम देना दो तीन दिन का, चेक करके पक्का पक्का आपको रिप्लाई करूँगा, पक्का टेस्ट पेपर चेक की यार कहाँ गलतियाँ हो रही है, ठीक है। कोशिश करना टेस्ट देने की, जितना भी आपके पास टाइम है, चैप्टर वाइज टेस्ट है, ठीक है सर, वो तो हम दे देंगे। आ, नाम और किस सिटी से हो ये ज़रूर लिख देना, तो मुझे थोड़ा सा आसानी होगी आपको समझाने में, बताने में, ठीक, टेस्ट पेपर में, ठीक है जी, ठीक है। चले स्टार्ट करें। यस, तो आज हम रिवीजन में ले रहे हैं इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट। और इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट मतलब, मतलब सीधी सी बात है कि क्या रेट, मान लो हम बैंक से पैसे उधार लेते हैं, बैंक से पैसे उधार लेते हैं फिक्स रेट पे, बैंक से हमने दस परसेंट या किसी पर्सन से हमने, किसी पर्सन की बात करो, बड़ी बड़ी बात करेंगे ज़्यादा अच्छा है, हमने उधार ले लिया किसी पर्सन से और हमने उससे कहा कि हम आपको दस प्रतिशत ब्याज देंगे पाँच साल तक, कोई दिक्कत।
क्या हमें किसी प्रकार का रिस्क है? टेन परसेंट देना है, दैट्स इट. और आज भी टेन परसेंट देना और दो साल बाद भी टेन परसेंट देना और चार साल बाद भी टेन परसेंट, कोई रिस्क है कि नहीं है? सर काहे का रिस्क? जब टेन परसेंट ही देना है तो रिस्क कैसा? रिस्क है। आप टेन परसेंट पे उधार ले लिए हो और आपको टेन परसेंट देना है, लेकिन मार्केट में आज से दो साल बाद पता नहीं क्या हो गया और रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो गया। मार्केट में एट परसेंट पे आपको आसानी से पैसा मिल रहा है और आपने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है कि आप पाँच साल तक आप दोगे दोगे, प्री पेमेंट का ऑप्शन नहीं है। आपको दस प्रतिशत, क्या रिस्क है? रिस्क है। किस बात का रिस्क? आपने टेन परसेंट से तो उधार लिया, रिस्क इस बात का कि मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो जाएगा तो यार आपको तो घाटे का सौदा हो गया। यही कुछ समझाना है मुझे। टॉपिक का नाम क्या है? Interest rate risk management. और क्या उसको आप मैनेज कर सकते हो? हाँ, बहुत सारे तरीके हैं, FRA है, स्वैप है, बहुत सारी। आगे देखते तो है क्या पढ़ रहे हैं हम लोग। तो देखिए जी, हमें क्या-क्या डिस्कशन करने हैं। तो डिस्कशन ये करना है कि हमें इस चैप्टर में ये चीज़ें पढ़ना है। एक तो FRA, forward rate agreement, हाँ सर ये हमारा फेवरेट हुआ करता था, यस। एक पढ़ना इंटरेस्ट रेट गारंटी, एक ही क्वेश्चन है इसका, तो एक क्वेश्चन है तो पक्का पक्का वो क्वेश्चन करेंगे करेंगे। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, इसका भी एक ही क्वेश्चन है तो वो क्वेश्चन करना ही करना है। तो जिसके एक एक क्वेश्चन है हम पक्का पक्का करेंगे। FRA के तो बहुत सारे क्वेश्चन है। इसके अलावा फाइनेंशियल स्वैप करना है, एक दो अटेम्प्ट से स्वैप पे क्वेश्चन पूछे जा रहा है तो स्वैप तो करना पड़ेगा। इसके अलावा कैप, कॉलर एंड फ्लोर के दो क्वेश्चन है तो वो दो क्वेश्चन करेंगे। और स्वैप प्राइसिंग एंड वैल्यूएशन का, क्योंकि हमारे, हालांकि मेरी रेगुलर क्लास हो चाहे फास्ट ट्रैक क्लास, मैंने स्वैप प्राइसिंग एंड वैल्यूएशन करवा रखा है, पर चूंकि स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन नहीं है, प्रैक्टिस में, तो मैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कम इंपॉर्टेंट है, आप खुद अपने आप संभाल लोगे, सॉरी। पर जो तो ये, जो रेगुलर क्लास है वहाँ से देख लेना जरूरत, उतना ज़्यादा मुझे इंपॉर्टेंट नहीं लगता। मैं ये नहीं कह रहा कि आ नहीं सकता, आ सकता है, तो उसके लिए तो एक आध तो चीज़ें आप खुद से देख लोगे। तो मुझे टोटल मिलाकर इतनी चीज़ें करवाना, forward rate agreement, interest rate guarantee, financial swap, interest rate future, cap, collar and floor. कोशिश करेंगे कि दो घंटे में निपटाए, हाँ जी, नहीं तो रिवीजन क्या, वो तो रेगुलर ही क्लास हो जाएगी। तो सर पहले बात किसकी करें? पहले हम बात करेंगे फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट। आखिर फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट क्या है, ठीक। अब सुनना है मेरी बात ठीक से, बिल्कुल ध्यान से। एक्सप्लेन पूरी तरह से नहीं करूंगा, पर यार याद तो दिलाने वाला काम मेरा ही है ना। हाँ सर। सर मान लो किसी बैंक से पैसे उधार लेना है, किसको?
राम को, ठीक है, राम को किसी बैंक से पैसे उधार लेना है। और बैंक से पैसे कब उधार लेना? बोले बैंक मुझे आज पैसे नहीं चाहिए। लाइबोर माइबोर क्या होता है, लंदन इंटर, ये मैं कुछ नहीं समझाऊंगा, ये आपको आता है। मैंने कहा बैंक मुझे ना, अ, पैसे उधार चाहिए, पर पैसे अभी उधार नहीं चाहिए, अभी तो मुझे ज़रूरत ही नहीं है, मुझे उधार चाहिए आज से तीन महीने बाद। यह आज बैंक से बोल रहा हूँ रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो बोले रेट ऑफ इंटरेस्ट चलो नौ परसेंट पे उधार ले लो, नाइन परसेंट पर अभी उधार चाहिए। तो मैंने कहा अभी उधार नहीं चाहिए, मुझे चाहिए आज से तीन महीने बाद। और कितने पीरियड के लिए चाहिए? मुझे चाहिए सिक्स मंथ के लिए, आज से तीन महीने बाद चाहिए छः महीने के लिए। तो बैंक प्लीज़ आप, अ, मुझे तीन माह बाद उधार दे सकते हो क्या? बैंक ने कहा ठीक है तीन महीने बाद उधार ले लेना, कोई समस्या नहीं। बोले नौ प्रतिशत पर ही उधार दोगे क्या नाइन परसेंट पे? बोले नहीं भाई इसकी गारंटी नहीं है, बात तो यही है ना। बोले उस समय जो रेट रहेगा आज से तीन महीने बाद, मैं खुद बैंक खुद नहीं जानती कि रेट क्या होगा। बोले जो रेट होगा उस पर उधार ले लेना। अब राम भाई, राम को तो समस्या पैदा हो गई ना इन सब चक्करों में, राम परेशान है। और राम क्यों परेशान है? राम इसलिए परेशान है क्योंकि पैसे तीन महीने बाद उधार चाहिए और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो कि नौ परसेंट है, तीन महीने बाद बैंक ये ना कह दे कि बारह परसेंट पे उधार मिलेगा अब आपको, बोल भी सकते हैं, हाँ कम भी हो सकता है, कह नहीं सकते, पर राम को डर तो एक ही चीज का है ना, कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ ना जाए। कब चाहिए? आज से तीन महीने बाद। कितने पीरियड के लिए? छह महीने के लिए। राम बोलता प्लीज बैंक सुनो ना, आप बोल तो दो, तीन महीने बाद दे देना। बोले नहीं नहीं हमारा ऐसा कुछ नहीं है। अब राम फंस गया, करे तो क्या करे। अब होता क्या है, और एक बैंक का नाम ले लेते, एक दूसरी बैंक ले लेते, दूसरी बैंक ये लो, ये है दूसरी बैंक। सर इसका नाम क्या है? इसका नाम रखना तो पड़ेगा। इसको हम बोल रहे हैं FRA बैंक। याद आया? हाँ सर याद ही तो दिलाना। और FRA बैंक बोलती है सुनो सुनो चिंता मत करो, चिंता मत करो। बोले क्यों? बोले आप एक काम करना राम, हमारे साथ एग्रीमेंट कर लीजिए आज से, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितने? बोले दस परसेंट, एक रेट फिक्स कर लेते दस, नाइन का छोड़ दो, नाइन तो बोले दस परसेंट। बोले क्या फिक्स कर रहे जरा बताओ तो सही। बोले आज से तीन महीने बाद आप इसी बैंक से उधार लेना, हम उधार नहीं देने वाले, FRA बैंक कोई उधार नहीं दे रही। बोले इसी बैंक से उधार लेना। बोले अगर ये बैंक मान लो उस समय रेट ऑफ इंटरेस्ट ट्वेल्व परसेंट हो गया, हमने कहा ठीक है ट्वेल्व परसेंट हो गया तो, तो बोले आप इस बैंक से ट्वेल्व परसेंट पर ही उधार लेना। बोले ऐसे में तो मुझे दिक्कत है। बोले दिक्कत कुछ नहीं है, जो दो परसेंट एक्स्ट्रा है, दो परसेंट हम आपको दे देंगे, हम देंगे किसको? राम को दे देंगे। बात समझ में आ रही है? तो राम ने कहा अच्छा इसका मतलब तीन महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया, फिफ्टीन परसेंट हो गया, तो भी मुझे चिंता नहीं करना है, मैं लोन तो फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से ही लूंगा, जी हाँ, लेकिन जो डिफरेंस है फाइव परसेंट वो एफ आर ए बैंक किसको दे देगी, राम को। मतलब मुझे फिफ्टीन परसेंट, मैं राम हूँ, मुझे फिफ्टीन परसेंट देना है बैंक को और फाइव परसेंट तो मुझे इधर से मिल जाएगा। वाह, तो मुझे अल्टीमेटली रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना पड़ेगा, टेन परसेंट ही पड़ेगा। मैंने कहा ये तो ठीक है, ये तो अच्छा मजा आ रहा है इसमें, ठीक है। राम ने कहा अगर एटीन हुआ तो दिक-, दिक्कत नहीं, एट परसेंट ले लेना। वाह बोले। और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट ट्वेल्व परसेंट ना होकर रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो एट परसेंट हो गया, हो, हो सकता ना तीन महीने बाद एट परसेंट हो गया, तो, तो राम बोलता फिर तो यार मेरी खुशी का ठिकाना नहीं, मैं इस बैंक से ऐसे भी उधार लेने वाला हूँ तो अब मुझे एट परसेंट पे मिल जाएगा। वाह, thank, thank you. F R A bank बोलते कोई thank you नहीं। और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो गया तो राम आप हमें दे देना कितना परसेंट, टू परसेंट। आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट ही पड़ेगा, चाहे दुनिया इधर की इधर हो जाए। वाह। राम ने कहा अच्छा मतलब अगर बढ़ा तो मुझे मिलेगा, हाँ, और अगर कम हुआ, कम हुआ तो मैं आपको दे दूंगा, हाँ, it means मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट पड़ेगा। यस, इसको किस बात का डर था, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने का, ठीक, इसको डर है, सॉरी, रेट ऑफ इंटरेस्ट कहीं बढ़ ना जाए। तो इसने देखा जाए तो अपसाइड बैटिंग किया है, अपसाइड बैटिंग, अपसाइड बैटिंग, बढ़ने का डर, बढ़ेगा तो मिलेगा। अच्छा सर, सर मतलब लॉन्ग पोजीशन ना, हाँ इसको आप लॉन्ग पोजीशन भी बोल सकते हो, पर लॉन्ग पोजीशन शेयर पर नहीं है, लॉन्ग पोजीशन किस पे है, लॉन्ग पोजीशन किस पे है, इंटरेस्ट रेट पे। राम को कब पैसा मिलेगा, जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो डिफरेंस राम को मिल जाएगा, ठीक। हम इस बैंक की तो बात कर ही ना, हम एफ आर ए बैंक और राम की बात करें, दोनों के बीच आपस में कॉन्ट्रैक्ट हो रहा ना, ठीक है। और लॉन्ग पोजीशन को हम और एक लैंग्वेज क्या बोलते हैं सर, बाय बोलते हैं, बाय, यस बाय। और इसको क्या बोलते हैं, एफ आर ए। और ये बैंक मालूम है एफ आर ए कैसे लिखती है, ये बोलती है F R A three into nine, three into nine, three का मतलब तीन महीने बाद, और पीरियड कितना डिफरेंस, छः महीने के लिए, तीन महीने बाद छः महीने के लिए, बाय एफ आर ए। बात समझ में आ रही है? मैं लैंग्वेज आपको याद दिला रहा हूँ, लैंग्वेज। अच्छा दूसरा क्या हो सकता है सर, दूसरा क्या हो सकता है? और दूसरी बात भी समझ ले तो हमें आसानी होगी आगे ना, बहुत स्पीड से क्लास जाने वाली है, तो एक्चुअली वो टर्म जो है हम समझ तो ले। ठीक है, फिर से राम, और राम को इस बार इस बैंक में इन्वेस्ट करना है, और इन्वेस्ट अब भी नहीं करना है, इन्वेस्ट करना है आज से तीन महीने बाद छः महीने के लिए। राम के पास जो पैसा आने वाला ना अभी तो है ही नहीं है, तीन महीने बाद। अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है, नाइन परसेंट। अब राम को किस बात का डर? सर राम को इस बात का डर है कहीं ये वाला बैंक में जब मैं तीन महीने बाद पैसे जमा करने जाऊंगा कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट कम ना हो जाए। यस, रेट ऑफ इंटरेस्ट कम ना हो जाए। तो अब फिर से ये वाली बैंक आई, इसका नाम क्या लिखा था मैंने सर? इसका नाम था FRA बैंक। और FRA बैंक बोलती है राम चिंता मत करो, चलो कॉन्ट्रैक्ट कर ले, और यहाँ रेट कोई दूसरा ले आठ परसेंट, कि राम आपको आठ परसेंट मिलेगा ही मिलेगा, आप इसी बैंक में जमा करना, आपको आठ परसेंट मिलेगा। नाइन भी हो सकता था, मैंने आठ लिखवा दिया, कोई दिक्कत नहीं। बोले अच्छा, और बोले सुनो सुनो, अगर इस बैंक में तीन महीने बाद रेट सेवन परसेंट हो गया तो फिर कैसे आठ परसेंट मिलेगा? बोले आप जमा यही करोगे, यहां से सात ले लेना भाई और हमसे वन ले लेना, दिक्कत क्या आपको? मतलब सर कम होगा तो हमें FRA बैंक देगा। हाँ भाई यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अच्छा सर अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो दस परसेंट हो गया तो मेरी तो खुशी का ठिकाना नहीं, मैं तो मैं राम हूँ ना, मैं तो दस परसेंट पे पैसे जमा कर दूंगा। बोले कर देना, आपको दस परसेंट मिलेगा ना यहाँ से, लेकिन सुनो आपको इधर दो परसेंट देना पड़ेगा। बात समझने की कोशिश, क्या बात समझ में आ रही? दस परसेंट हो गया, आप खुश हो रहे हो ना, दस, दस इधर से लोगे, लेकिन जो हमने लॉक किया था कितने परसेंट पे, आठ परसेंट पे, उसमें से दो निकाल कर हमें दे देना FRA बैंक को। मतलब सर, मतलब सर सीधी सीधी बात है, ये क्या हो रहा है? ये हो रहा है कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट, या फिर इसको हम क्या बोलते हैं, हमें किस बात का डर, रेट ऑफ इंटरेस्ट कहीं कम ना हो जाए, इसी बात का तो डर है ना, कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट कम ना हो जाए, कम हो गया तो हम दिक्कत में पड़ेंगे। It means sir हम डाउन साइड बैटिंग कर रहे हैं, yes down side batting, down side batting, ठीक है, डाउन साइड बैटिंग हो गई। सर इसका मतलब हमारा शॉर्ट पोजीशन है, यस शॉर्ट पोजीशन, और इसको हम क्या बोलते हैं, सेल FRA। भाई बाय FRA और सेल FRA आपको ये लैंग्वेज समझनी पड़ेगी। सेल का मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट, बाय का मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो, ठीक है।
ये तो वैसे रिवीजन में नहीं होना चाहिए था, पर मैं समझ रहा हूँ कि सब भूल गए होंगे, इसलिए मैं करवा रहा हूँ आपसे। ठीक है सर, जनरली बैंक ऐसे लिखती है, जनरली बैंक लिखती कैसे सर? बैंक इस तरह से लिखती है, F R A three into nine, कोई भी ले लो, दस परसेंट बारह परसेंट। इसका मतलब समझ रहे हैं, एफ आर ए मतलब सर बैंक से अगर हम बोरो करेंगे तो कितने परसेंट पे, बारह। इट मीन्स अगर बाय करेंगे एफ आर ए तो बैंक सेल करेगा, ज़्यादा रेट पे बोरो करने का रेट है, और ये इन्वेस्ट करने का रेट, इन्वेस्ट करेंगे तो दस परसेंट पे। इट मीन्स अगर हम सेल करेंगे F R A, bank buy करेगा, बिड आस्क ना यार, बैंक बाय करेगा तो दस परसेंट पे, बैंक सेल करेगा तो बारह परसेंट पे। ये लैंग्वेज हमें याद रखनी पड़ेगी, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। ये बात और है कि यहाँ सेटलमेंट कब होगा तो यहाँ होगा, वो मैं क्वेश्चन के साथ में समझा दूँ, ठीक। पहले लैंग्वेज समझ ले। यस, चलो क्या क्या लिखा जरा देखते हैं। मैंने कहा था मेरे अपने हैंड रिटन नोट्स आपको चाहिए था, आपने कमेंट्स में लिखा था, और मेरी ड्यूटी है कि आपकी डिमांड मैं पूरी करूँ, चाहे कैसे भी, चाहे मुझे फिर से ही रिकॉर्डिंग क्यों ना करना पड़े। चलो मज़ा भी आ रहा मुझे, अपनी लैंग्वेज अपने नोट्स से तो पढ़ने का अलग ही मज़ा आता। लिखा F R A means forward contract on interest rate, और नो डाउट क्या ये स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होगा? नहीं, ये ओवर द काउंटर होगा, ठीक। सपोज सिटी बैंक ने कोट किया F R A three into nine, तो दस परसेंट बारह परसेंट, इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो, ठीक है, आफ्टर थ्री मंथ, तीन महीने बाद छः महीने के लिए। रेट क्या रहेगा? बारह परसेंट से बोरो करने का रेट बारह परसेंट। इट मीन्स हमें किस बात का डर है, कहीं इंटरेस्ट का रेट बढ़ ना जाए, इसलिए हम कौन सा पोजीशन लेते हैं? लॉन्ग पोजीशन, अपसाइड बैटिंग। और दूसरा सेल एफ आर ए मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट, तीन महीने बाद छः महीने के लिए कितने परसेंट पे? दस परसेंट पे ले, या फिर हमें इंटरेस्ट रेट के गिरने का डर है, इसलिए हम कौन से साइड बैटिंग करते हैं? डाउन साइड बैटिंग। यहाँ तक ठीक है, ठीक है। अब भाई एफ आर ए जो है उसको हम दो तरह से काम करेंगे एफ आर ए को। एक तो एफ आर ए हम हेजर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कि यार हेज कैसे कर ले, हेज में आपका ऑलरेडी रिस्क होता है और उसको, उसको उससे बचने के लिए कुछ एक्टिविटी करोगे, ठीक। और दूसरा कोई रिस्क रिस्क तो है नहीं है, पर हम आर्बिट्रेज मतलब यार एफ आर ए के हेल्प से हम प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं, आर्बिट्रेज रिस्क लेस प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं। तो पहले जो बात होगी वो किसकी होगी, F R A for hedge, ठीक है। साहब क्वेश्चन आते हैं तो प्लीज हल्के में मत लेना, क्वेश्चन करना।
चलो FRA For Hedging मैं बात करूंगा। सर ये क्या है ये समझाऊंगा तो ये जो लिखा हुआ है ये समझ में तो आएगा नहीं आपके, तो मैं एक क्वेश्चन के थ्रू बात करूं। यस, दिस इज, uh, ये अच्छा क्वेश्चन है, आपके स्टडी मटेरियल से लिया गया है। तो क्या आप लोग तैयार हो? यस, क्वेश्चन सीधा कॉन्सेप्ट तो डिस्कस करो बेटे, क्वेश्चन के थ्रू ही कर रहा हूँ ना। अब मैं एग्जाम्पल भी अगर मैं रिवीजन क्वेश्चन में डाल देता हूँ रिवीजन में, तो क्लासेस बहुत लंबी हो जाएगी ना यार। ठीक है, बात करें। यस, सुनो, Messrs Parker and Company is contemplating to borrow an amount 60 crore for a period of 3 month in coming 6 month. ये आज, ये 3 मंथ नहीं, for a period of 6 month, sorry, ये 6 मंथ और ये 3 मंथ्स, तो टोटल पीरियड कितना हो गया यहाँ से यहाँ से। तो भाई कोई पार्कर एंड कंपनी है जिसको बोरो करना है किसी बैंक से, किसी बैंक से बोरो करना होगा, ठीक है, बोरो करना, पर बोरो कब करना है? आज बोरो नहीं करना है, आज से 6 महीने बाद, for a period of 3 month, 3 महीने के लिए 6 महीने बाद, 6 महीने बाद 3 महीने के लिए बोरो करना है। और कितना बोरो करना है भाई? 60 करोड़ रुपया बोरो करना है। अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना चल रहा है? 9%। वैसे इससे हमारा कोई मतलब ही नहीं कि अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट 9% चल रहा है, ठीक। तो भाई इसको बोरो करना है तो इसको डर किसका? कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ ना जाए, इसी बात का तो डर। अब क्या करें? अब इसको हेज करना चाहती है company against increase in interest rate. Companies banker, banker मतलब FRA बैंक, इसको मैं FRA बैंक बोल रहा हूं ताकि आसानी हो। FRA बैंक कुछ होता नहीं, एक बैंक ही है, FRA बैंक बोल रहा हूं। जो कंपनीज बैंकर्स है उसने कोट कर रखा FRA 9.3% per annum, 9.3% per annum. It means, it means FRA bank बोल रही है किससे? पार्कर एंड कंपनी से, कि आप चिंता मत करो, 9.3% आपको डर है ना कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ना जाए, बोले 9.3% से ऊपर जाएगा ना तो हम है FRA बैंक, हम डिफरेंस आपको दे देंगे पार्कर एंड कंपनी, आप चिंता मत करो। लेकिन 9.3% से कम हो गया तो आप हमें दे देना, खत्म करो काम। इट मीन्स रेट फिक्स हो गया कितना? 9.3%।
What will be the settlement amount? Settlement amount में हमें क्या निकालना होता? हमें बस ये निकालना होता कि FRA bank Parker and company को देगी या Parker and company FRA bank को देगी, बस। अच्छा, और कंडीशन क्या दे रखा? अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ 9.6% हो जाए तो कोई भी जवाब दे देगा। 9.6% होगा तो कौन किसको देगा? सर 9.3 से ऊपर हो गया, हाँ, तो इस कंडीशन में एफआरए बैंक किसको देगी? पार्कर एंड कंपनी को। पार्कर एंड कंपनी को मिलेगा भाई, 9.3% की बात हुई थी, उससे ज़्यादा रेट ऑफ रेट हो गया, तो प्लीज़ एफआरए बैंक आप हमको दे दो। अब सवाल ये है कि मिलेगा कब, यहाँ मिलेगा कि यहाँ मिलेगा? सर हम बैंक से उधार लेंगे कितने परसेंट पे? 9.6, ज़्यादा में उधार ले रहे हैं तो उधर से हमको डिफरेंस मिलेगा। अब मिलेगा कब, यहाँ मिलेगा कि यहाँ मिलेगा? बस यही सवाल था और मैंने आपको करवा रखा है कि मिलेगा, वैसे तो मिलना चाहिए यहाँ, पर मिलेगा यहाँ। जिस दिन रेट पता लग गया ना, इसको बोलते हैं रेफरेंस रेट, रेफरेंस, जिस दिन रेफरेंस रेट पता लग गया ना उसी दिन मिल जाएगा। पर सवाल ये है, ये तो गलत है। यस, तो यहाँ जो मिलेगा वो डिफरेंस नहीं मिलेगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा। ये बात और क्यों हो रहा है ये बात मैं कर चुका हूँ, यहाँ करना बेवकूफ, यहाँ करवाना बेवकूफ़ी होगी। तो नेट सेटलमेंट अमाउंट का मतलब होता है दो लोगों के बीच में, किस किस के बीच में? एफआरए बैंक और जो भी जिसने भी एफआरए बाय किया उसके बीच में डिफरेंस। और कहाँ मिलेगा? जिस दिन रेट पता लग गया, इसको कौन सा बोल, रेफरेंस रेट बोलते हैं। ठीक है सर, और क्या मिलेगा? क्या डिफरेंस अमाउंट मिलेगा? नहीं, present value of difference amount. और जो उसको डिस्काउंटिंग करेंगे वो किससे करेंगे? यहाँ जो भी रेट हो गया रेफरेंस रेट से। ठीक है, फॉर्मूला है, फॉर्मूले पे मैं अभी नहीं जा रहा हूँ, फॉर्मूला मैंने तो वो भी नहीं समझाया, मैं पहले फॉर्मूले के अलावा देख लेता हूँ। तो यहाँ क्या लिखा जरा देखना, एफआरए बैंक पे करेगी, इसमें तो कोई शक नहीं, ये तो हम समझ ही गए थे, एफआरए बैंक पे करेगी। किसको पे करेगी? पार्कर एंड कंपनी को। कितना? तो कितना था भाई फाइनल सेटलमेंट? कितना, 60 करोड़ था क्या? हाँ, 60 करोड़ का डिफरेंस देख लो, 9.6, 9.3%, और कितने महीने का? 3 महीने का ही। लेकिन ये मिलेगा डिफरेंस, पर इसका क्या मिलेगा? Present value. प्रेजेंट वैल्यू याद रखना 9.6% से ही डिस्काउंटिंग करोगे, मतलब यहाँ जो रेट रहा रहता है ना उसी रेट से डिस्काउंटिंग होगा। 3 महीने का फैक्टर निकाल लेना, 3 महीने का फैक्टर निकला तो इतना मिलेगा 439453। क्या बहुत ज़्यादा मुश्किल है? आसान है भाई। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट, सॉरी, सर 8.8% हो गया तो कौन किसको देगा? 8.8, मतलब यहाँ तो यार रेट 9.3 से कम हो गया, तो फिर पार्कर एंड कंपनी किसको देगी? FRA बैंक को, वो यहाँ करवाया रखा है। Parker and company will pay to FRA bank. 60 crore का जो भी डिफरेंस है 3 महीने का, याद रखना ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ गलतियाँ हो रही है बच्चों से। डिस्काउंटिंग किस रेट से करोगे? 8.8 रेफरेंस रेट से, तो ये आ गया net settlement amount. Simple, yes. Formula देखो क्या है, सेटलमेंट अमाउंट का फॉर्मूला, एन का मतलब notional principal, reference rate minus forward rate, जो भी डिफरेंस है ना यार उसको रेफरेंस रेट बोलता हूँ। और यहाँ पता ही है आपको, यहाँ डेज में करना है डेज में कर लीजिएगा, और यहाँ डिस्काउंटिंग उससे कर लीजिए। फॉर्मूला फॉर्मूले पे तो हम वैसे भी नहीं करते, हम फॉर्मूले से काम, ठीक, कॉन्सेप्चुअल हमारा अच्छा है तो दिक्कत नहीं, ठीक है जी, ठीक है सर। और एक क्वेश्चन करें, यस, क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं क्या। The treasurer of an insurance company expect to have a surplus pound 5 million. Surplus है भैया, सरप्लस है तो सर जमा करेंगे ना, पर ये जो सरप्लस है ये आज नहीं है, आज से 6 महीने बाद, आज से 6 महीने बाद। She has decided to park the fund in 3 month. और कितने मंथ के लिए जमा कर रहे हैं? 3 मंथ के लिए हम जमा करना चाहते हैं, आज से 6 महीने बाद। और क्या करना हो? इन्वेस्ट। किस बात का डर? रेट ऑफ इंटरेस्ट कम ना हो जाए, इसी बात तो कम होने से हमको मिलेगा। The current 3 month deposit rate 9%, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। फिर क्या लिखा है? 6 into 9, 5 million F R is being quoted at 8.75%। ये लो भाई 8.75% कम होने का बैटिंग, 8.75 से कम हुआ तो हमें मिलेगा, इंश्योरेंस कंपनी को मिलेगा FRA बैंक से, और 8.75% से ज़्यादा हुआ तो हम देंगे, मतलब हम का मतलब इंश्योरेंस कंपनी देगी किसको? FRA बैंक को। तो बताइए किस तरह से प्रोटेक्ट होगा? 182 डेज ले लेना बोल रहा है, return on investment in on day 182 days पर इन्वेस्टमेंट हो रही है, तो टाइम पास है। 9.5% हो गया, हम क्या बोल रहे थे कम होगा, हो गया ज़्यादा, तो डिफरेंस हमको देना पड़ेगा, इंश्योरेंस कंपनी किसको देगी? अ, सर FRA बैंक को, तो वही होगा। Insurance company sell FRA मतलब invest, this situation insurance company will pay to FRA bank pound 5 millions, 9.5% हो गया। याद रखना यहाँ डिस्काउंटिंग 9.5% से होगा। और आगे मुझे बहुत ज़्यादा कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है भैया, कर लोगे यार इतना तो।
अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट हो गया, एट पॉइंट सेवन फाइव पे हमने लॉक किया था, मतलब रेट कम हो गया और हम बोल ही रहे थे कि कम हो जाएगा करके, तो अब हमको कौन देगा? FRA बैंक देगी इंश्योरेंस कंपनी को। ठीक है, ये डिफरेंस ले लिया और यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट हो गया तो ये आ गया डिफरेंस। ये दोनों ही क्वेश्चन है, दोनों ही क्वेश्चन करके चले जाइएगा। ठीक है, अब बात किसकी करेंगे? FRA For Arbitrageur. ये थोड़ा सा टेक्निकल है, निपटाते FRA। हाँ जी, क्वेश्चन और था जो मुझे करवाना चाहिए था, हेजर्स वाला ही था, तो चलो पहले वो भी कर लेते फिर आर्बिट्रेज पे पहुँचते। देखते क्या लिखा लिखा है T M Fin Corporation has bought, important है बॉट, बॉट का मतलब सर लॉन्ग पोजीशन, ठीक है, सिक्स इंटू नाइन मतलब जीरो सिक्स नाइन थ्री, आज से छः महीने बाद तीन महीने के लिए सौ करोड़, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट 5.25, मतलब हम कह रहे हैं कि 5.25% से बढ़ेगा, ठीक है, उससे बढ़ेगा तो हमें मिल जाएगा फिन कॉर्पोरेशन को किससे? FRA बैंक से। On fixing date, fixing date, fixing date मतलब ये वाली डेट, फिक्सिंग डेट का मतलब समझ लो ये वाली डेट, माइबॉर, जैसे लाइबोर हो गया वैसे माइबॉर हो गया, Mumbai inter bank offer rate छोड़ो ना सर फुल फॉर्म पे। बोले यहाँ थ्री मंथ वाला कितना हो गया, थ्री मंथ वाला सॉरी, बोले इस डेट पे जब हम बैंक से पता किए कि थ्री मंथ वाला माइबॉर कितना, बोले 5.5%, और बोले यहाँ से सिक्स मंथ वाला जो कि हमारे काम का है नहीं है, और बोले यहाँ से नाइन मंथ वाला वो भी हमारे काम का नहीं है, तो ये वाला रेट कितना हो गया, बोले 5.5%, और हमने क्या बोला था किससे बढ़ेगा, 5.25% से, तो कौन किसको देगा यार, हमें तो फायदा हो गया, और कितने परसेंट का फायदा हो गया, 0.25% का फायदा हो गया, अगर आप बेसिस पॉइंट में बात करो तो, ठीक। तो बोल रहा है you are required to determine, क्या डिटरमाइन करना है भले बता दो। बोले प्रॉफिट और loss to TM Fin Incorporation, profit in term of basis points, तो बेसिस पॉइंट्स दिख ही रहा है आपको, कितने बेसिस पॉइंट्स का फायदा दिख रहा है, 25 बेसिस पॉइंट्स का फायदा दिख रहा है, दिख ही रहा है यार, इसमें समझाने वाली क्या बात है। दूसरा सेटलमेंट अमाउंट बताइए, तो सेटलमेंट अमाउंट तो वैसे निकल जाएगा, 0.25% किस पे करोगे, 100 करोड़ पे, और उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेना। डिस्काउंटिंग किससे करेंगे, 5.5% से। 100 लैक्स जो भी डिफरेंस है 90 डेज का, डेज में कैलकुलेशन करने के लिए बोला था और उसके हिसाब से ये निकाल लिया, ठीक। तो FRA बैंक पे करेगी किसको, TM Fin Corporation को। क्या आसान क्वेश्चन था, यस। प्रेजेंटेशन सर ऐसे ही अच्छा लगता, सीरियसली आपने डेरिवेटिव में क्या करवा रखा है, मतलब ICAI का प्रेजेंटेशन नहीं, ये इसमें अच्छा लग रहा है। हाँ मुझे भी, मैंने कहा ना मेरी गलतियों का एहसास है मुझको, मुझे यही करवाना चाहिए था।
चले जी आगे, अब चले FRA For Arbitrageur. ये अच्छा कॉन्सेप्ट, अच्छा टॉपिक भी चल रहा है। ओहो सर ये क्या है, ये तो चित्र वगैरह पहले ही बने हुए हैं। हाँ आपके भी कॉपी में होगा, उन्हीं को फ़ायदा है, उनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा है जो, अ, जो मुझसे क्लास की होगी ना, सॉरी सर बोलने में थोड़ा सा दुख हो रहा, पर जिन्होंने क्लास किया होगा ना उनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि ये डिज़ाइन उनके यहाँ बनी होगी उनकी कॉपी में। और सर जिन्होंने क्लास नहीं किया उनका कोशिश कर रहा हूँ मैं समझाने की, ठीक है सर अभी मैंने समझाना है, बस देखते जाना। चलो FRA For Arbitrageur, sir ये क्या क्या, कहीं भी फोकस नहीं करना, जहां जहां मेरा मार्कर जाएगा ना वहां वहां फोकस करना। ये कौन है सर? ये है राम, ठीक है ठीक है सर। राम को क्या चाहिए? राम को चाहिए पैसे। अब पैसे चाहिए तो वो किसके पास गया? पैसे चाहिए ना राम को, पैसे जमा करना, छोड़ो ना यार कोई भी पैसा, मुझे नहीं मालूम ये एग्जाम्पल किस हिसाब से सेट हुआ है, पर मान लेते हैं राम को चाहिए पैसे। बैंक ए, बैंक ए के पास गया, बैंक ए से बोलता ब-, बैंक बैंक मैं अगर पैसे इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ तो बता सकते हो कि मुझे, अ, कितना इंटरेस्ट मिलेगा? तो बैंक, और मुझे सुनो, राम कहता मेरी एक कंडीशन है, मुझे पूरे बारह महीने के लिए पैसे जमा करना है। बोले ठीक है ना यार करो, कोई दिक्कत नहीं। बोले बारह महीने के लिए जमा करोगे तो आपको इंटरेस्ट मिलेगा टेन परसेंट पर एनम। राम ने कहा रुक जाओ अभी और एक बैंक में पता कर लूँ क्या? बोले कर लो। बैंक बी के पास गया, बैंक ए कितना दे रही है? Ten percent per annum, sorry ten percent per annum. Bank A कितने मंथ के लिए? ट्वेल्व मंथ के लिए, पूरे एक साल के लिए जमा करो आपको दस प्रतिशत ब्याज मिलेगा। राम कहता मैं और एक बैंक में पता करता हूं, और एक बैंक में पता किया बैंक बी, और बैंक बी बोलती है साहब हम तो आपको बारह परसेंट देंगे, आप कहां बैंक ए के चक्कर में पड़ रहे हो, हम देंगे ना बारह परसेंट। पर रेट ऑफ इंटरेस्ट बारह परसेंट दे तो रहे, लेकिन हम सिर्फ सिक्स मंथ के लिए दे सकते हैं। हमने कहा अच्छा, हाँ। बोले अगर आप छः महीने तक, हाँ आपका पैसा छः महीने के लिए जमा करेंगे बारह परसेंट, और बोले फिर बाद में, बोले फिर ऐसा नहीं है कि फिर जमा नहीं, जमा रहेगा, लेकिन वो सिक्स मंथ के एंड में देखेंगे हम कि रेट क्या है। It means six month LIBOR, LIBOR का मतलब हर छः छः महीने में चेंज हो रहा है, ये सिक्स मंथ लाइबोर है, ये ट्वेल्थ मंथ लाइबोर है। इसका मतलब यहाँ बारह महीने के लिए जमा करो दस परसेंट, और यहाँ छः छः माह में रेट चेंज होगा, मतलब अभी, अभी तो बारह मिलेगा, और बोले उसके बाद, उसके बाद बोले उस दिन देखेंगे हम, जब छः माह हो जाएगा फिर सोचेंगे।
राम ने कहा अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो गया तो लाइबोर कम हो गया तो बोले कम क्यों चिंता करते हो? राम ने कहा नहीं बैंक भी आप बेवकूफ़ मत बनाओ, मतलब यार ऐसे में तो दिक्कत में पड़ जाएँगे हम। अभी तो फिर तो मैं फिर रात भर सो नहीं पाऊँगा ना यार, फिर तो वही टेंशन कि छः महीने बाद क्या होगा भाई, छः महीने बाद अगर रेट कम हो गया तो मैं कैसे करूँगा, फिर तो वो समस्या आ गई ना। इट मीन्स राम क्या चाहता है, राम चाहता है कि बैंक बी में पैसा जमा करे, रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा तो बैंक, पर समस्या बस एक ही है, और समस्या एक है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट छः महीने बाद कम हो गया, बैंक भी बता भी तो नहीं रहा है कि छः महीने बाद कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा करके। काश कोई ऐसा मुझे मिल जाए जो ये कहे कि हाँ छः महीने बाद एक बैंक मिल गई जिसका नाम क्या है, FRA बैंक। और FRA बैंक बोलती है कि सुनो राम, आप हमारे यहाँ जमा कर देना ना भाई, छः महीने बाद आपको यहाँ एक लाख छः हज़ार रुपये मिल जाएगा। हाँ बोलो, हाँ बोलो ना, हाँ एक लाख छः हज़ार रुपये मिल जाएगा। अब आपको बात के छः महीने का टेंशन है ना, मत लो टेंशन, आप एक लाख छः हज़ार रुपये लेके आना और हमारे यहाँ जमा कर देना, क्यों चिंता कर। राम कहते भैया सुनो, कितना दोगे? बोले इतना दे सकते हैं। उन्होंने कुछ FRA FRA बताया, अभी इस, इस पे मत जाना, ठीक है, मैं इसकी बात ही नहीं कर रहा हूँ, इसको देखोगे तो कंफ्यूज हो। कितना दोगे ये बताओ FRA बैंक। बोले राम आपको कितना चाहिए यार, आप ये बताओ। राम कहता है रुको रुको रुको, मैं कैलकुलेट करके बताता हूँ। देखो यार मेरा ना इधर जमा करता हूँ तो टोटल मिलाकर कितना हो रहा है, एक लाख दस हज़ार रुपये हो रहा है। कोई शक है क्या इसमें? नहीं, एक लाख दस हज़ार। तो यार मुझे इधर से भी दोनों मिलाकर एक लाख, कम से कम एक लाख दस हज़ार तो होना चाहिए। यहाँ से मैं एक लाख छः हज़ार रुपये निकाल लूँगा, कोई शक की बात नहीं। तो अगले छः महीने में कम से कम मुझे चार हज़ार रुपये और ब्याज का मिलना चाहिए ना यार, सीधी सी बात है, चार हज़ार और मिलना चाहिए। तो मैंने कहा बैंक रुक जाओ, FRA बैंक मैं सोच के बता रहा हूँ, मुझे चार हज़ार आप दे देना इंटरेस्ट, मन ही मन में बोल रहा है राम, बता नहीं सकता उसको, मन ही मन में चार हज़ार दे देगा तो मेरा पूरा हो जाएगा, पर ये चार हज़ार देगा तो उसके लिए मुझे कितना जमा करना, एक लाख छः हज़ार जमा करना इंटू हंड्रेड, तो three point seven seven percent चाहिए मुझे छः महीने में। तो बारह महीने में कितना, seven point five four percent. मैंने कहा बैंक मुझे कम से कम seven point five four percent per annum चाहिए, पर एनम, उससे कम में तो बात बनेगी नहीं। मैंने, मैं पहले मन में ही सोच लिया कि ये FRA बैंक से मैं जाकर बोलने वाला हूँ कि FRA बैंक मुझे seven point five four percent चाहिए, ठीक। इसी को बोलते हैं थ्योरेटिकल FRA।
Theoretical FRA. अच्छा सर, बेटे ये निकालने के लिए आता है, ये निकला कैसे? सबसे उद्देश्य क्या रहेगा? उद्देश्य ये रहेगा, सबसे पहला उद्देश्य ये रहेगा कि ये थ्योरेटिकल FRA जो है ये निकाला कैसे गया, 7.54% आएगा कैसे। और दूसरा उद्देश्य क्या रहेगा कि अगर कुछ भी गड़बड़ है तो हम इससे आर्बिट्रेज कैसे करेंगे। तो सबसे पहले निकाला कैसे गया, निकाला सिंपल है, ये बैंक ए, ये बैंक बी, एक lakh into one point one zero, एक लाख दस हजार, और यहाँ क्या था एक lakh into one point zero six, और फिर हम यहाँ क्या कर दे one plus FRA या वन प्लस are भी कर देंगे, तो इसके हिसाब से इसको डेरिवेशन के थ्रू आपका आराम से आंसर आ जाएगा। ये देखो, ये ट्वेल्व मंथ वाला कितना था दस परसेंट, सिक्स मंथ वाला कितना है बारह परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट, पर बारह परसेंट छः महीने के लिए था, तो दूसरा वाला मुझे निकालना है और मैंने निकाला फाइनली, तो आंसर कितना आ गया seven point five five percent. हम डायग्राम बनाकर, ये डायग्राम आपका हर एक इसमें चला है। डायग्राम कैसे बनेगा कि देखो भाई, ये है बैंक बी, यहाँ से यहाँ जमा करे तो 1.10 फैक्टर, और ये छः महीने का 1.06 फैक्टर, तो यहाँ का कितना, तो कैसे करते थे 1.10 is equal to 1.06 into one plus R, तो आर का वैल्यू निकल जाएगा, आराम से निकल जाएगा। आप वैसा भी करते थे, बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, वैसे भी कर लेना, सब याद दिला रहा हूँ आपको। It means हमारा टारगेट क्या है, हमारा टारगेट है थ्योरेटिकल FRA निकालना। मैं वापस आ रहा हूँ इसी स्क्रीन पर। ठीक है सर, 7.54 या 7.55% निकल गया। ओके, it means ये वाला बैंक कितने, कितना दे दे हमें, 7.55% दे दे तो टेंशन खत्म। अब ये वाला बैंक क्या बोल रहा है, सुनना ध्यान से मेरी बात। बोलता है सुनो, हमने बताया तो था नहीं, बोले सुनो मैं 8% दूंगा। अरे मैंने कहा यार मुझे तो 7.54% चाहिए और ये मुझे 8% देगा, बोलो क्या करे सर? तो जमा करो, यहाँ जमा मत करो, बैंक ए में कोई फायदा नहीं है यहाँ से, क्योंकि मुझे कितना चाहिए था, मुझे चाहिए था 7.55 और ये कितना दे रहा है 8%, बिल्कुल जमा कर दो सर। और तो और सुनो, आप ऐसा करो, यहाँ से पैसे उधारी ले लो। कितना उधार लेंगे? 1 लाख उधार ले लीजिए। तो सर इसको फिर देना पड़ेगा, मैं आर्बिट्रेज सिखा रहा हूं ध्यान से। यहां से उधार ले लीजिए, कितना? 1 लाख रुपए। इसको एक साल बाद कितना, एक साल के लिए उधार ले लीजिए, 1,10,000 ही तो देना पड़ेगा। हाँ सर, मैं मान के चल रहा हूँ बोरिंग और डिपॉजिट रेट एक है, 1,10,000। तो यहाँ से ले लीजिए 1 लाख, यहाँ जमा कर दीजिए 6 महीने के लिए, और फिर यहाँ जमा कर दीजिए अगले 6 महीने के लिए, क्योंकि आपको तो 8% मिलेगा ही मिलेगा। तो जितना यहाँ से उधार ले रहे हो उससे ज़्यादा आप यहाँ पैसा बना लोगे, और फिर 1,10,000 दे भी दोगे ना तो भी आपके जेब में कुछ बच जाएगा पक्का। This is arbitrage.
अच्छा सर, इट मीन्स अगर ये, ये कौन सा है, ये थियोरेटिकल FRA है, इससे ज़्यादा यहाँ रेट है तो क्या यहाँ हम जमा करेंगे? यस, इन्वेस्ट करेंगे। इसको बोलते हैं सेल FRA, बेचो, थियोरेटिकल FRA। और ये कौन सा एक्चुअल, क्या एक्चुअल FRA ज़्यादा है? यस, और जो ज़्यादा है वहाँ बेचते, जो ज़्यादा पे बेचना कम में खरीदना। अगर सर यहाँ छः परसेंट रहता, मान लो ये बोलता कि नहीं नहीं मैं छः परसेंट ही दूंगा, तो क्या आप यहाँ जमा करने का सोचते? बिल्कुल नहीं सोचते। यहाँ क्यों जमा करेंगे भाई, हमें seven point five four percent चाहिए और आप तो छः ही दे रहे हो, तो फिर तो हम यहीं जमा करेंगे। तो भाई फिर एक काम करो, यहाँ से उधार ले लो, यही मैं आर्बिट्रेज में, मतलब क्या हम यहाँ से FRA अब सेल करेंगे? नहीं, अब हम बाय करेंगे FRA, बोरो करने का कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। ये आर्बिट्रेज में आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। अभी आगे क्लास है, आर्बिट्रेज की चिंता मत करो कि आर्बिट्रेज खत्म हो गया, पर हमें स्टेप बाय स्टेप करना पड़ेगा। पहले क्या निकालना सीखना पड़ेगा, पहले हमें ये थियोरेटिकल FRA निकालना सीखना पड़ेगा, इसके बिना काम नहीं हो सकता। ठीक, ठीक है सर, ये लो जी, इसमें हम थियोरेटिकल FRA निकालना सीखेंगे, इसमें हम आर्बिट्रेज भी सीखेंगे, दोनों ही काम एक साथ हो जाएंगे। ठीक है जी, यस। चलो देखते हैं क्या, सेम क्वेश्चन उठाया ताकि आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सिक्स मंथ लाए, और हमेशा इस डायग्राम के थ्रू ही काम चले करें। सिक्स मंथ लाइबोर कितना दिया है, ट्वेल्व परसेंट पर एनम, तो ट्वेल्व परसेंट और कितने मंथ का, सिक्स मंथ, तो पीरियोडिकल, पीरियोडिकल फैक्टर हम निकाल लेते हैं। बारह परसेंट बारह महीने का, तो छः महीने का छः परसेंट, तो ये आ गया वन पॉइंट जीरो सिक्स। और अगर बारह महीने के लिए का लाइबोर टेन परसेंट को हम क्या लिखते हैं, वन पॉइंट वन जीरो, तो क्या ये वाला निकाल सकते हो? यस, बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला factor, minus one into hundred किया, और ये कितने पीरियड का, छः महीने का, तो सेवन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट आ गया। This is seven point five five percent, ठीक, सेवन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट होना चाहिए। This is theoretical FRA, पहला काम हो गया। यस। दूसरा आर्बिट्रेज बताइए, अगर actual six into ten percent और इलेवन परसेंट, अब ध्यान से समझना, टेन परसेंट इलेवन परसेंट मतलब समझ सकते, टेन परसेंट पे हम इन्वेस्ट कर सकते, इलेवन परसेंट पे हम बोरो कर सकते, मतलब बोरो कर सकते, ठीक है। अब सोचता हूँ ये सेवन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट का मतलब बताओ बस। सर सेवन पॉइंट फाइव फाइव का परसेंट का मतलब है कि इतने परसेंट पे हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, कम से कम हमें इतना इंटरेस्ट चाहिए, या अगर हम बोरो करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम हम इस रेट पे बोरो करेंगे, इससे ज़्यादा पे नहीं कर सकते। क्या ये रेट सेवन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट से ज़्यादा है? हाँ सर ज़्यादा है। ज़्यादा है तो इन्वेस्ट करो, ज़्यादा है तो सेल FRA।
तो यहाँ से हम बोरो करेंगे एक लाख रुपए, मन से बोल रहा हूँ एक लाख रुपए, तो बारह महीने में हमें एक लाख दस हजार रुपए देना पड़ेगा। This is cash outflow after twelve month. जब यहाँ से आपने एक लाख रुपए बोरो किया है तो उसको क्या करोगे, इन्वेस्ट करोगे एक लाख छः हजार, और यहाँ इन्वेस्ट करेंगे तो दस परसेंट, दस परसेंट का आधा कितना हो जाएगा, पाँच परसेंट। तो वही हमें काम करना। पॉइंट नंबर टू की मैं बात कर रहा हूँ, दिस इज आर्बिट्रेज। तो मैंने कहा ना थोड़ा सा टेक्निकल है, आपको याद आना जरूरी है। मेरा काम है सिर्फ याद दिलाना, मैं कॉन्सेप्ट यहाँ पूरी तरह से डिस्कशन नहीं कर सकता। देखते क्या है। Since actual F R A is more than theoretical F R A, F R A is overpriced, hence we sell F R A, मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट। आज क्या करोगे, आज एक लाख रुपए बोरो करेंगे कितने परसेंट के हिसाब से, टेन परसेंट के हिसाब से एक साल के लिए। तो हमें पता लग गया कि एक लाख दस हजार रुपये देना है सर जी। उसके बाद एक लाख रुपए के इन्वेस्ट करेंगे बारह परसेंट पर और फिर सेल कर देंगे एफ आर ए, मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे इन्वेस्ट करने के लिए कि हम छः महीने बाद इन्वेस्ट करने वाले हैं कितने परसेंट पे, टेन परसेंट पर एनम के हिसाब से। ठीक बारह महीने बाद क्या होगा, कैश आउटफ्लो इनफ्लो एक lakh into one point zero six into one point zero five हमें मिलेगा एक लाख ग्यारह हजार तीन सौ और हमें देना है एक लाख दस हजार, तो हमारा तेरह सौ रुपये का आर्बिट्रेज गेन है। आर्बिट्रेज, आर्बिट्रेज का मतलब समझ रहे हो, पक्का पक्का मिलेगा। अब सुनो और, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट रिपीट हो गया, पॉइंट नंबर थर्ड रिपीट, ये टेन परसेंट इलेवन परसेंट नहीं होना चाहिए था, देखना पड़ेगा। सेवन परसेंट एट परसेंट पे तो आएगा ही नहीं। यहाँ देखूँ क्या लिया, सिक्स परसेंट, ठीक। यहाँ चेंज कर लोगे टेन परसेंट इलेवन परसेंट नहीं, इसको ऐसा कर लेते फाइव परसेंट सिक्स परसेंट, ठीक, फाइव परसेंट और सिक्स परसेंट। पॉइंट नंबर थ्री, अगर actual F R A five percent या सिक्स परसेंट, मतलब क्या सेवन पॉइंट फाइव फाइव से कम है? हाँ सर, अगर कम है भाई तो सोचना क्या है, बाय करेंगे। बाय मतलब बोरो, और बोरो कितने परसेंट पे कर सकते हैं, छः परसेंट पे। तो इस बार हम क्या करेंगे मालूम है, एक तो हम यहाँ से बोरो करेंगे और यहाँ से भी कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो करेंगे और यहाँ इन्वेस्ट कर देंगे। सीधी सी बात ये, मतलब बाय कम है तो हम बोरो करेंगे, बस वही यहाँ आएगा। Since actual F R is कम है, लेस देन, तो ये F R is under price, we buy F R at six percent.
क्या होना आज एक लाख रुपए बोरो करेंगे बारह परसेंट के हिसाब से, कर लिया। उसके बाद क्या करेंगे, इन्वेस्ट कर दो एक लाख रुपए को दस परसेंट के हिसाब से, वो भी कर दिया। उसके बाद बाय करेंगे एफ आर ए कि भैया हम छः महीने बाद बोरो करेंगे, छः महीने के लिए कितने परसेंट पे, सिक्स परसेंट पे। तो आज से बारह महीने बाद कैश इनफ्लो क्या होगा, जो जमा किया था एक लाख दस परसेंट के हिसाब से तो एक लाख दस हज़ार, और कैश आउटफ्लो एक लाख वन पॉइंट जीरो सिक्स और वन पॉइंट जीरो थ्री कहाँ से आया मेरे ख्याल से समझ गए आप, छः परसेंट पे बोरो किया था तो हमको देना पड़ेगा, तो भी आठ सौ बीस रुपये का हमारा क्या हो गया, गेन हो गया। और तीसरा जो लिखवाया था मैंने सेवन परसेंट एट परसेंट, इस पे आर्बिट्रेज पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि seven point five five percent इन दोनों के बीच में है। जब भी थ्योरेटिकल एफ आर ए इन दोनों के बीच में होगा तो आर्बिट्रेज पॉसिबल नहीं है, हालांकि आएगा ही नहीं एग्जाम में, हम इस पर डिस्कशन नहीं क्यों करें, ठीक है। थोड़ा सा आर्बिट्रेज सर थोड़ा सा फास्ट चल रहा है आर्बिट्रेज, हाँ जी, क्योंकि आर्बिट्रेज का मैंने पता नहीं, मैं इतना जानता हूँ कि आपको याद आ गया होगा। मुझे ऐसा लग रहा कि मैं नए बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, पर मैं एक पागल हूँ, मैं क्यों नए बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, मैं तो रिवीजन करवा रहा हूँ सब आपका, तो मैं क्यों सोच, मैं थोड़ा सा सोचने लगता हूँ कि नहीं यार पता नहीं समझ में आया कि मैं समझा थोड़ी ना हूँ, मैं तो रिवीजन करवा रहा हूँ जी। अच्छा सर ठीक है, चलो जी, ये क्वेश्चन, ये एकमात्र क्वेश्चन है जो आर्बिट्रेज का है, एकमात्र क्वेश्चन, करना तो पड़ेगा ही भाई, ठीक है सर, हम तैयार। लिखा था following market data is available. वो हो सर ये फॉरेक्स कहाँ से आ गया बेटे, फॉरेक्स नहीं, आप फॉरेक्स की चिंता मत करो। डॉलर और जापानीज येन का दे रखा है 116, ठीक है। डिपॉजिट रेट पर एनम, अगर डॉलर में डिपॉजिट करते हैं तो थ्री मंथ के लिए करते तो 4.5 परसेंट और सिक्स मंथ के लिए करते तो 5 परसेंट। और जापानीज येन का ये है कि आप तीन महीने के लिए जमा करो चाहे छः महीने के लिए जमा करो, रेट ऑफ इंटरेस्ट वही होगा। मतलब जर जापानीज येन में एफ आर ए पॉसिबल ही नहीं है, कहाँ से एफ आर ए होगा। Forward rate agreement for yen is nil, मतलब इसको तो आप भूल ही जाओ। बात किसकी करेंगे हम, डॉलर्स में। What should be three month F R A rate at three month forward. बच्चों का दिमाग यहीं घूम जाता है, पूछ क्या रहा है बेटे, ये लाइन नहीं भी लिखी रहती तो मुझे मालूम है आज से तीन महीने बाद तीन महीने के लिए एफ आर ए यही पूछेगा। फिर से समझते हैं, what should be the three month F R A rate, zero three six, यही हुआ। At three month forward, at three, at का मतलब ये होगा ये, और three month F R A rate, three month F R A rate ये पूछ रहा है actually. What should be three month F R A rate, three month F R A rate at three month forward. आज से तीन महीने बाद तीन महीने के लिए, इसको आप थ्री इंटू सिक्स भी बोलते हो शायद, छोड़ो क्या बोलते इस पे नहीं है। क्या हम निकाल सकते हैं, डायग्राम पक्का बनाएंगे। पहले तो ये ले लो तो छः महीने के लिए, छः महीने के लिए फाइव परसेंट, तो फाइव, पाँच का आधा कितना होता है, ढाई परसेंट, ढाई मतलब टू पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक। तो वन फैक्टर लिख दिया। और ये कितना है फोर पॉइंट फाइव, तो फोर पॉइंट फाइव तीन महीने के लिए देखते हैं।
One point zero one one two five तो यहाँ का निकल ही सकता है। यस, ये के one point zero two two और ये one plus R is equal to one point zero two five और ये जो निकला ये कितने महीने के लिए, तीन महीने के लिए, तो बारह महीने के लिए कितना, तो आंसर कितना जाएगा five point four four percent. इसमें कोई समस्या नहीं होनी ही नहीं थी आपको। चलो आगे चलते हैं। पॉइंट नंबर टू, ये इंपॉर्टेंट है, ये समझ में नहीं आ-, आया था बच्चों के, इस पे डाउट्स थे। लिखा the six and twelve month LIBORs are five percent, six five percent और ट्वेल्व सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। छः महीने का दिया है और बारह महीने का दिया है, तो छः महीने का पूछ रहा होगा। सिक्स मंथ का दिया है फाइव परसेंट, तो इसको वन पॉइंट जीरो टू फाइव लिख सकते हैं, वन पॉइंट जीरो टू फाइव। और बारह महीने के लिए six point one point zero six five, one point zero six, और यहाँ का पूछ रहा है तो क्या यहाँ का निकाल सकते हैं सर आराम से। One point zero two five, one plus R, one point zero six five, ये आया हमारा छः महीने का, तो बारह महीने का कितना सेवन पॉइंट एट परसेंट, तो ये निकल के आ गया सेवन पॉइंट एट परसेंट, होना चाहिए सेवन पॉइंट एट परसेंट। अब है क्या, बोले अगर six into twelve F R A six point five और six point seven five, six point five और सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, क्या ये कम है? हाँ, F R A is, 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 is under price sir, under price. तो क्या करेंगे सर, बाई करेंगे, ऊपर वाला बाई कर लेंगे पूरा की पूरा, ऊपर वाला बोरो और नीचे वाला इन्वेस्ट। ये अंडर प्राइस हुआ ना यार, कम हुआ मतलब अंडर प्राइस, ये होना चाहिए, इससे कम है तो अंडर प्राइस वही लिखा होगा। Since actual F R A is less than theoretical F R A, hence F R A is under priced, so we buy F R A at six point seven five. ये तो बात समझ ये रेट क्यों ले रहा है, बाई का मतलब बोरो, बोरो करेंगे तो रेट ज़्यादा ही लेंगे ना, सिक्स पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब भाई आर्बिट्रेज प्रोसेस में हम एक लाख रुपए लेते थे और मैं यहाँ एक लाख डॉलर भी ले सकता था, लेकिन आईसीएआई ने एक डॉलर पे काम किया तो हम भी एक ही डॉलर कर लेते हैं। तो भाई यहाँ से इन्वेस्ट और यहाँ बोरो, तो बोरो करेंगे डॉलर वन कितने परसेंट पे, पाँच परसेंट पे छः महीने के लिए। फिर इन्वेस्ट कर देंगे डॉलर वन कितने परसेंट पे, साढ़े छः परसेंट पे, और बाई करेंगे एफ आर ए कितने परसेंट पे, six point seven five percent पे आज। और एक साल बाद क्या होगा, कैश इनफ्लो जो इन्वेस्ट किया उससे इतना मिलेगा, और वन पॉइंट जीरो टू फाइव और वन पॉइंट जीरो थ्री ये कहाँ से आया ये पता है ना आपको, सिक्स पॉइंट सेवन फाइव परसेंट का तीन महीने का ये आ गया, तो आपका आर्बिट्रेज गेन कितना आ गया, dollar zero point double zero six. ठीक, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मैं वही क्वेश्चन ले रहा हूँ जो हमारे स्टडी मटेरियल में है और ये क्वेश्चन है, तो ये करना इट मीन्स आर्बिट्रेज के लिए एक ही क्वेश्चन है। ठीक है, तो FRA ख़त्म हुआ, अब आगे चलते हैं हम और बात करते हैं इंटरेस्ट रेट गारंटी वगैरह की। अब आधी क्लास तो FRA में ही जाती है, यस FRA ख़त्म हो गया। चलो फटाफट से करते हैं। चलो जी आगे कॉन्सेप्ट पे चले और क्या किया अभी तक। अभी तक देखा जाए तो हमने पहला पार्ट किया था FRA, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट। अब कर रहा है इंटरेस्ट रेट गारंटी। एक ही क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन आपको करना ही होगा। ठीक है सर, क्या होता क्या है सर इंटरेस्ट रेट गारंटी? बिल्कुल सही बोल रहे हो, याद तो दिलाना पड़ेगा। FRA में क्या होता था ये याद करो सर। FRA में एक बैंक होती थी जिसका नाम होता था FRA बैंक, और एक दूसरी बैंक होती थी जिससे हमें उधार लेना होता था, पर आज नहीं, आज से तीन महीने बाद कितने पीरियड के लिए, छः महीने के लिए हमें उधार चाहिए होता था। हमें क्या करना होता था, बोरो। तो ये एक पर्सन है राम, इसको किस बात का डर, कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट कम ना हो जाए, तो FRA बैंक से हम एक कॉन्ट्रैक्ट करते थे, कोई भी एक कॉन्ट्रैक्ट कि टेन परसेंट पर हमने FRA बाय कर लिया। इसका मतलब क्या होता था सर? इसका मतलब ये होता था कि अगर रेट पंद्रह परसेंट हुआ तो हमें FRA बैंक से डिफरेंस मिल जाता था पाँच परसेंट। हाँ बोलिए, हाँ। अगर रेट होता था थर्टीन परसेंट से तो डिफरेंस कितना मिल जाएगा, थ्री परसेंट। ठीक है। और क्या होता था, गलती से रेट आठ परसेंट हो गया तो हमें डिफरेंस देना होता था कितना percent, two percent. Okay, FRA में। लेकिन इंटरेस्ट रेट गारंटी में क्या होता है, ये वाली जो बैंक होती है ये इस पर्सन को गारंटी देती है, गारंटी। FRA में ऐसा नहीं तो गारंटी देती है कि साहब अगर दस परसेंट से ऊपर जाएगा तो हम आपको दे देंगे, गारंटी है। लेकिन आठ परसेंट हो जाता है तो आप जो हमें दो परसेंट देने वाले थे वो नहीं दोगे। इसका मतलब ये ऑप्शन की तरह हो गया। हाँ, FRA plus option, फ्रैप्शन बोल सकता हूँ सर, ये फ्रैप्शन अजीब सा नाम है, अजीब सा नाम सुना हुआ है आपने, इसको मैं फ्रैप्शन भी बोल सकता हूँ, इंटरेस्ट रेट गारंटी। इसमें होता क्या है, अगर हमें लॉस हो रहा है तो हम सामने वाले से वसूल कर लेंगे, अगर गेन हो रहा तो हम नहीं देंगे। तो सर इसमें हमें इस बैंक को कुछ तो देना पड़ेगा, हाँ, और हमें क्या देना पड़ता है, हमें देना पड़ता है प्रीमियम। एक ही क्वेश्चन है इंटरेस्ट रेट गारंटी का, फ्रैप्शन का। एक बार पढ़े क्या लिखा हुआ है।
लिखा हुआ है interest rate guarantee is a combination of option and FRA, इन दोनों का ऑप्शन है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन है, sorry. Interest rate guarantee FRA bank has obligation, obligation to pay option buyer in case of loss to option buyer, but no, but not right. An option premium is to be paid in advance. It is also called, इसको क्या बोलते हैं हम, फ्रैक्शन भी बोलते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूँ, एक ही क्वेश्चन था तो वो क्वेश्चन करना जरूरी है, वो क्वेश्चन यहाँ है। क्या लिखा हुआ पढ़े एक बार, क्या यस सर लिखा, two company ABC and XYZ has approach the DEF bank for FRA, forward rate agreement. किसके साथ कर रहा है आप, डीईएफ। दो कंपनी है, एक का नाम है एबीसी और एक का नाम है एक्सवाईजेड। ठीक है, इन दोनों, इनको क्या करना है भाई, बोरो करना है ना, लोन के लिए जा रहे हैं तो बोरो करना पड़ेगा। दे वांट टू बोरो, लिखा भी बोरो करना और कितना, 100 करोड़। बोरो कब करना ये इंपॉर्टेंट है, after 2 year for a period of 1 year. मतलब सर ये 0, ये 2 साल और ये 1 साल, तो टोटल मिलाकर हो गए 3। आज से 2 साल बाद 1 साल के लिए बोरो करना। Bank has calculated yield curve of both the companies as follows. X Y Z का फर्स्ट ईयर का यील्ड दिया है, सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर का और ए बी सी का। तो सर ए बी सी जो बैंक ने यील्ड कर्व बताया, बैंक ने कहा कि भैया लोन हम दे सकते हैं पर रेट ऑफ इंटरेस्ट ये लगेगा। तो सर ए बी सी को ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट और एक्स वाई जेड को कम, हाँ हो सकता है कि एक्स वाई जेड का क्रेडिट रेटिंग अच्छा हो, yield curve due to lower credit rate, ABC का लोअर क्रेडिट रेटिंग है, इस वजह से। खैर वो हमारे काम की बात नहीं है। भैया मांग क्या रहे हो sir? You are required to calculate the rate of interest of DEF bank would quote under 2 into 3 FRA. 2 साल बाद 1 साल के लिए यूजिंग कंपनीज यील्ड इंफॉर्मेशन। इन यील्ड इंफॉर्मेशन को यूज करते हुए एफआरए बताइए 2 साल बाद 1 साल के लिए किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है। सर शुद्ध हिंदी में बोला जाए तो, तो शुद्ध हिंदी में बोला जाए तो सिंपल सी बात है, हमसे मांग रहा है 2 इंटू 3 थियोरेटिकल एफआरए। क्या हमें 2 साल का रेट पता है? यस। क्या हमें 3 साल का पता है? यस। तो क्या आसानी से काम हो जाएगा? यस। पहले बात किसकी कर लेते हैं? X Y Z. Sir इसमें इंटरेस्ट रेट गारंटी कहाँ आया? पॉइंट नंबर 1 में नहीं है, पॉइंट नंबर 2 में। तो 2 साल का रेट 1.0 ये दिख रहा है, यस, पर 2 साल का इसलिए पावर 2 हो गया, यील्ड है, और 4.48 है तो 3 साल का इसलिए पावर 3। तो क्या इस दिस डिवाइडेड बाय दिस करोगे तो क्या आंसर ये वाला जाएगा? यस। आंसर कितना निकल गया? 5.04%।
ठीक, ऐसे ही किसका होगा सर? ऐसे ही इसका होगा। ये तीन साल का है तो one point zero five seven eight, नहीं तीन साल वाला इधर लिख, one point zero five seven eight power क्या हो जाएगा थ्री, और यहाँ क्या जाएगा one point zero five four eight power क्या हो जाएगा टू, तो यहाँ का तो निकल ही जाएगा, निकाला होगा हंड्रेड परसेंट टू थ्री, तो यहाँ का निकल जाएगा, यहाँ का आ गया six point three eight percent. Sir इसमें नया क्या था? नया कुछ भी नहीं था, ये तो आपका एफ आर ए ही चल रहा है अभी तक। पॉइंट नंबर टू पढ़ते क्या लिखा है, suppose bank offer interest rate guarantee for a period for a premium of point one percent of the amount of loan. Guarantee मिलेगा, बैंक कहता है ठीक है गारंटी दे रहा है, और प्रीमियम कितना दे रहा है point one percent. You are required to calculate the interest payable by X Y Z. बोले सिर्फ एक्स वाई जेड की बात करना, तो साहब एक्स वाई जेड का रेट कितना निकला था five point zero four percent. It means जो बैंक कहती है कि जी आपका एक दो साल बाद आप आओगे तो आपको five point zero four percent पर मिल जाएगा लोन, आप चिंता ना करें, मार्केट में भले ही कुछ भी हो। अगर सर मार्केट में 4.5% हो गया तो ठीक है, आपको 4.5% के हिसाब से मिल जाएगा। हाँ अगर ज़्यादा जाता तो हम गारंटी दे रहे हैं कि 5.04 से ज़्यादा आपको नहीं पड़ेगा, और अगर 5.5 हुआ तो फिर 5.04 ही रेट ऑफ इंटरेस्ट पड़ेगा। मैं क्या कहना चाहता हूँ कहा सब समझ जाओ, बदले में प्रीमियम देना पड़ेगा। तो बोल रहा है कि आप बताइए क्या पूछा है, क्या बताने के लिए कहा, you are required to calculate the interest कितना पेबल होगा। 5.04% ही पेबल होना ही नहीं, ऐसा नहीं, अगर कम हुआ तो फोर फाइव पॉइंट फाइव ही देना पड़ेगा, अगर ज्यादा हो गया तो 5.04 देना पड़ेगा, लेकिन प्रीमियम अलग से है। देखते हैं क्या करना पड़े। X Y Z by interest rate guarantee two into three five point zero four percent. It means if interest rate is more than 5.04%, then XYZ will receive difference, but interest is less than, then X will not pay to DEF Limited. ठीक है, ठीक। अब देख लेते हैं 4.50 हुआ तो 4.50 के हिसाब से 100 करोड़ का 4.50 करोड़ और प्रीमियम 100 करोड़ का 0.1% तो 0.10 करोड़, तो टोटल इंटरेस्ट कितना पड़ा 4.60 CR। लेकिन 5.50 हुआ तो चिंता ना करो, आपको 5 पॉइंट, ओ, अलग से माइनस कर 5.50 इंटरेस्ट देना पड़ेगा, पर ये डिफरेंस आपको मिल जाएगा। और सर ये डिफरेंस का प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा ना, इंटरेस्ट रेट गारंटी में लास्ट में होगा सेटलमेंट, इतना आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा प्रीमियम तो पैड करना पड़ेगा, तो ये हो गया। ठीक है हाँ सर, हम यहाँ सीधा 5.04% लिख दे तो कोई दिक्कत है क्या? 5.0 तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये था इंटरेस्ट रेट गारंटी, दूसरा पार्ट एकमात्र क्वेश्चन है और कहीं इसका ये वाला क्वेश्चन कहीं भी नहीं है, तो ये वाला प्लीज़ आप करके जाओगे। और एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, पार्ट नंबर थ्री पे चल रहा है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, वो भी बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट फ्यूचर का तो मेरा डला भी होगा वीडियो। अ, अगर बहुत ही ज़्यादा डिटेल में समझना है इंटरेस्ट रेट, यहाँ तो थोड़ा स्पीड से चलेगी, अगर बहुत ही ज़्यादा डिटेल में समझना है तो डिस्क्रिप्शन में जाओगे और चेक करोगे, ठीक। ये वीडियो डला हुआ है। Interest rate future, sir क्या है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर? डेरिवेटिव में फ्यूचर पड़ा हुआ है, क्या डेरिवेटिव में शर्त लगाया जा सकता है? हाँ सर, शर्त लगा सकते हैं। फ्यूचर में हम शर्त ही तो लगाते हैं कि रेट, अ, शेयर का प्राइस बढ़ेगा और जो भी डिफरेंस बढ़ गया तो हमारा फायदा हमको मिल जाएगा, कम होगा तो ठीक है। वो शर्त किस पे लगाते थे सर? वो हम शेयर्स पे लगाते थे। क्या इंटरेस्ट रेट पे भी शर्त लगाया जा सकता है? हाँ सर, लगाया जा सकता। क्या करेंसी पे भी शर्त लगा सक-, लगा सकते? वो मैं कहाँ करवाने वाला हूँ? मैं करवाऊंगा आपको फॉरेक्स में, करेंसी फ्यूचर। पर यहाँ मैं शर्त किस पे लगाने की कोशिश कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ इंटरेस्ट रेट फ्यूचर पे। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में भी आप शर्त ही लगाते थे कि बढ़ेगा और कम होगा, पर इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू शर्त लगाओगे, मतलब सर मार्केट मार्केट बड़ा हो जाएगा, बस और कुछ नहीं है। और अगर आपको ऐसा लग रहा रेट बढ़ने वाला है तो चलो शर्त लगा लेते, रेट वाकई बढ़ गया तो वो जो डिफरेंस है वो आपको मिल जाएगा, लेकिन उसका प्रेजेंट वैल्यू पे सेटलमेंट नहीं होगा, सेटलमेंट लास्ट में ही होगा। This is interest rate future, और कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं है। एक बार समझने की कोशिश करते हैं। देखो राम भाई, बोरो करना है पचास lakh after three month for six month, मतलब आज से तीन महीने बाद छः महीने के लिए, आज से तीन महीने बाद छः महीने के लिए बोरो करना, तो इसको डर किस बात का, कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ ना जाए, FRA कर ले या फिर स्टॉक एक्सचेंज के पास चल जाए। स्टॉक एक्सचेंज कहता ठीक है भाई पचास lakh for six month, stock exchange बोलता चलो आठ परसेंट पे आप बैटिंग कर लो, आठ परसेंट से ज़्यादा जाएगा, आपका कौन सा पोजीशन है, लॉन्ग। अगर आठ परसेंट से ऊपर होगा तो स्टॉक एक्सचेंज हमको देगा, आठ परसेंट से कम होगा तो हम स्टॉक एक्सचेंज को देंगे। आफ्टर थ्री मंथ मान लो रेट कितना हो गया, सिक्स परसेंट। भाई आपको बैंक वाले को तो पचास लाख का छः परसेंट पे पैसा इंटरेस्ट देना पड़ेगा, एक लाख पचास हज़ार, कोई शक नहीं। आप तो बैंक से उधार लोगे, हाँ उधार ले लिया, कितने परसेंट पे रेट छः परसेंट हो गया, छः परसेंट पे उधार ले लिया। लेकिन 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 अब शर्त हार गए, आपने कहा आठ परसेंट से, आपने बैंक वाले को तो छः परसेंट देना, पर दो परसेंट उधर भी तो देना पड़ेगा स्टॉक एक्सचेंज को, तो ये दो परसेंट जाएगा, पचास लाख का दो परसेंट पचास हज़ार, तो टोटल मिलाकर आपका नेट कैश आउटफ्लो कितना होगा, दो लाख।
सर मान लो अगर रेट हो गया ग्यारह प्रतिशत फिर, हाँ तो बैंक वाले को तो आप इलेवन परसेंट दोगे, लेकिन इधर से स्टॉक एक्सचेंज से आपको मिल जाएगा ग्यारह माइनस आठ कितना परसेंट, तीन परसेंट मिलेगा, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो टोटल कैश आउटफ्लो कितना है, दो lakh. Sir interest rate future लगभग फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट FRA जैसा है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जैसा। हाँ, बस फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बैंक के साथ करते थे FRA, और ये किसके साथ कर रहे हो, स्टॉक एक्सचेंज के साथ कर रहे हो। ठीक है सर, यहाँ तक तो बात समझ में, बस एक छोटी सी समस्या है, स्टॉक एक्सचेंज में, में कभी भी जो शर्त लगाया जाएगा वो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे शर्त नहीं लगाते, वो कहते हैं कि चलो गवर्नमेंट बॉन्ड्स है, समझना मैं जो बोलने वाला हूँ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स या गवर्नमेंट बॉन्ड्स पे ट्रेजरी बिल पे शर्त लगाते। ट्रेजरी बिल या गौर उसका मान लो फेस वैल्यू कितना है सौ, तो चलो हम बात करते हैं नाइन्टी टू। बिल्कुल ध्यान से समझना, इनवर्स रिलेशनशिप होता है, सौ रुपये फेस वैल्यू है और गवर्नमेंट बॉन्ड, बॉन्ड से लिखता हूँ, बॉन्ड्स जो है अभी प्राइस कितना है नाइन्टी टू। इट मीन्स मतलब समझ रहे हो, मतलब आज बॉन्ड्स खरीदोगे नाइन्टी टू का तो आपको मिलेगा सौ रुपए, रिडीम्ड होगा सौ रुपए। आप कितना रुपए कमाओगे, आठ रुपए, आठ परसेंट। This is. तो बोले इस पे शर्त लगाओ कि ये बढ़ेगा कि कम होगा, ये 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 नाइन्टी टू बढ़ेगा कि कम होगा। अब बेटे यहाँ सोचने वाली बात है, आराम से इस पे शर्त लगाइए। मैंने कहा ये मेरे समझ में नहीं आता यार, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट बोले ये बढ़ेगा कि कम होगा। मैंने कहा यार देखो आठ परसेंट रेट मैं बोल रहा हूँ बढ़ेगा, अगर ये नब्बे कर दूं तो, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या बढ़ गया? यस, कितना हो गया, दस रुपए, दस परसेंट। भाई मुझे बस समझना है कि ये आप बोल रहे हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, ठीक है, मैं कह रहा हूं इसमें बोल के बताओ ना कि ये बढ़ेगा कि कम होगा, तो इनवर्स रिलेशनशिप होता है। मैं दूसरे लाइन में मैंने कहा रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा मतलब बॉन्ड का वैल्यू गिरेगा। सर शर्त लगाता हूं मैं कि ये बॉन्ड का वैल्यू गिरेगा और 92 से गिरेगा, चलो जी 92 से गिरेगा, इस पे शर्त लगाना होता है। और यहाँ कितना हो गया सर, यहाँ कितना हो गया, छह परसेंट में नाइन्टी फोर हो गया, तो आप कह रहे थे कि 92 से गिरेगा और ये तो बढ़ गया, तो आपको लॉस हो गया। और यहाँ देखो यहाँ कितना, तो सर यहाँ 89 हो गया और आप कह रहे थे ना 92 से गिरेगा और वाकई गिर गया, तो आपको तीन रुपए का प्रॉफिट हो गया। It means interest rate future में कोई समस्या नहीं होती अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैटिंग करनी होती तो। हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैटिंग नहीं करनी होती है, हमें बॉन्ड के इस, इस पर बैटिंग करनी होती है। इसलिए यहाँ मुझे अब लॉन्ग इस, ये होता तो मैं लॉन्ग पोजीशन लेता, लेकिन ये है तो मुझे कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा, शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा। देखो ध्यान से, ऐसा बताता है three month interest rate future ninety two, ठीक, अगर तीन महीने बाद रेट छः परसेंट हो जाए, मतलब बॉन्ड की वैल्यू कितनी हो गई, 94। तो आपने कहा था, आपने कौन सा पोजीशन लिया सर? हमने शॉर्ट पोजीशन लिया था। शॉर्ट पोजीशन या sell interest rate future, short position मतलब सेल। आपने सेल किया है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, सेल किया है कितने में, 92 के। उसको काटने के लिए क्या करोगे, बाय। तो अल्टीमेटली आपको लॉस कितना, सेल किया है 92 में, बाय कर रहे हो 94 में, तो आपको दो रुपये सस्ते में सेल कर रहे हो, महँगे में बाय कर रहे हो, तो दो रुपये का लॉस है, दो परसेंट का, तो ये लॉस यहाँ कर लिया। आपको ये सर ये प्रेजेंटेशन बिल्कुल ख़राब लग रही है, मेरे हिसाब से प्रेजेंटेशन नहीं चलती, आई सी ए आई के हिसाब से आपको ऐसा करना पड़ेगा। आपने सेल किया था ना, यहाँ भी क्या कर रहे हो, सेल ही तो करोगे। सेल किया है कितने में, 92 में, तो सेल किया 92 में और बाई कर लिया 89 में, सस्ते में खरीदा महँगे में बेचा है, तो थ्री परसेंट का प्रॉफिट और यहाँ प्रॉफिट। प्रेजेंटेशन आपको ऐसे ही दिखानी पड़ेगी सर, मेरे हिसाब से काम नहीं चलेगा। ठीक सर, हमें थोड़ा सा स्लो करके समझाओगे, मैं नहीं समझा सकता यहाँ स्लो करके। डिस्क्रिप्शन में जाइए, ये वीडियो का हंड्रेड परसेंट लिंक होगा, आप चेक करोगे। चलो, तो क्या बात समझ में आई हमें? Interest rate future means future contract on rate of interest, it is exchange traded. बात समझ में आ गई। If we want to borrow in future, hence we afraid from interest rate rising, interest के बढ़ने का डर, तो हमें लॉन्ग पोजीशन लेना चाहिए इंटरेस्ट रेट पे। But in interest rate future we have to take position on interest bearing securities. हमें जो पोजीशन लेना वो इंटरेस्ट रेट पे नहीं लेना है, वो लेना होता है इंटरेस्ट बेयरिंग सिक्योरिटी पे, और इनवर्स रिलेशनशिप होता है इंटरेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो इस हिसाब से if rate of interest rise होता है तो ट्रेजरी बिल फॉल होता है। तो borrow we should take short position on treasury bill, बस इस पर फोकस करना, बाकी और कुछ नहीं। कड़े ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन इंटरेस्ट रेट फ्यूचर का एकमात्र क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के चांसेस बनते हैं। तो सर जी हमें क्या है, आपको करना है। देखिए यस, अच्छा क्वेश्चन है, पक्का पक्का करके जाओगे। Electro Space is consumer electronic wholesaler. The business of the firm is highly seasonal in nature. In six month of a year firm has huge cash deposit and especially near Christmas time, and other six month firm has cash crunch. तो इस समस्या ये है कि ये जो बिजनेस है इन लोगों के पास छः महीने तक खूब पैसा रहता है, छः महीने में प्रॉब्लम होती है, पैसों की समस्या खड़ी होती है। ठीक है, Leading to borrowing money to cover up its exposure for running the business. Business चलाना छः महीने जो आने वाले छः महीने हैं वो जिसमें प्रॉब्लम हो सकती है पैसों की, वहाँ उस पीरियड के लिए हमें कहीं ना कहीं से तो भाई बोरो करना ही पड़ेगा। It is expected that firm shall borrow euro 50 millions for entire period of slack season in about 3 months. Sir ये कहना क्या कहना क्या चाहता है? बोले भाई ऐसा है वो जो खराब सीजन आने वाला है ना जिसमें हमें पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, बोले वो आने में अभी तीन महीने हैं। तो यार एक काम करते, तीन महीने बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया तो, तो बोले अब भी कुछ ऐसे करते, हमें समस्या कि तीन महीने बाद उधार लेना है हमें, और कितने पीरियड के लिए उधार लेना है, छः महीने के लिए पैसे उधार लेना है। कितना यूरो, पचास मिलियन, इतना उधार लेना है। ठीक है, यहाँ तक बात समझ। और bank has given the following quotation. Bank कहता है कि देखो स्पॉट रेट ये चल रहा है three into six, three into six, three into six से मतलब नहीं है हमें, मतलब है थ्री इंटू नाइन। तो बोले थ्री इंटू नाइन जो एफ आर ई का रेट चल रहा है five point six four, five point nine four, क्या हमें उधार लेना है कि इन्वेस्ट करना? उधार लेना है। तो एफ आर ए वाला बोल रहा है five point nine four percent पे बुकिंग कर लो, टेंशन खत्म। It means हम एफ आर ए बाई कर सकते हैं, बाय FRA 5.94% पे, ठीक है। अब ये फ्यूचर की इंफॉर्मेशन दे रखा, three month euro fifty thousand future contract maturing in period of three month. ये इंपॉर्टेंट है, maturing in period of three month, ये समझाऊँगा मैं आपको लास्ट में। कोटेड है 94.15। तो इसकी बात, फ्यूचर की बात तो हम बाद में ही करें तो आज ज़्यादा अच्छा। You are required to determine, पहले में बात है पॉइंट नंबर ए में, how FRA shall be useful if the actual rate of interest 4.5% होता है या 6.5% होता है। 5.94% से ज़्यादा होगा तो एफआरए बैंक हमको देगा, 5.94% से कम होगा तो हम एफआरए बैंक को देंगे। और नेट सेटलमेंट में प्रेजेंट वैल्यू होता है 100%। अगर वो बोलता है इफेक्ट बताइए एफआरए का या नेट सेटलमेंट अमाउंट बताइए तो पक्का, लेकिन यहाँ बस बोल रहा है कि बताइए एफआरए किस तरह से यूजफुल है, तो हम नेट सेटलमेंट पे नहीं जाएँगे, हम लास्ट में ही मैच्योरिटी मैं करवा रहा हूँ क्वेश्चन, देखना ध्यान से। Effective cost of company hedging through FRA, आपने 5.94% पे परचेस किया है एफआरए, ठीक है। अगर साढ़े चार परसेंट होता है तो साढ़े चार परसेंट हमको बैंक को देना पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं सर, बैंक जिससे उधार लोगे उसको तो देना पड़ेगा। और company will pay to FRA bank, और हमें एफआरए बैंक को देना पड़ेगा डिफरेंस।
डिफरेंस। मैंने इसका प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकाला और बहुत सारे बच्चे बोलते सर प्रेजेंट वैल्यू इसका क्यों नहीं निकाला, ये तो गलत है। बेटे ये क्वेश्चन आपको या तो मैं बोलूं कि ऐसे ही जब बोलेगा ये क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। या दूसरी बात बोलूं कि वो जब बोलेगा इफेक्ट ऑफ FRA बताइए या नेट सेटलमेंट अमाउंट बताइए, तब मैं शायद प्रेजेंट वैल्यू वाली बात करता हूँ। यहाँ बोल रहा कि बताइए FRA से आपने किस तरह से हेज किया, तो फिर आपको काम करना पड़ेगा। तो इतना देना पड़ा वहाँ बैंक वाले को इतना, यहाँ तो टोटल इतना मेरा इंटरेस्ट जा रहा चौदह लाख पचासी हज़ार, कितने पे, पचास लाख पे, जो कि छः महीने का तो बारह महीने का मुझे कितना इफेक्टिव कॉस्ट पड़ा, five point nine four percent. अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाता सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट तो बैंक वाले को तो मुझे इतना ही देना पड़ता, पर अब की बार FRA बैंक से मुझे मिल जाता पचास लाख का this minus this into six by two, एक लाख चालीस हज़ार यूरो। तो अल्टीमेटली मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना पड़ता, five point nine four percent पड़ता। ठीक है, ठीक है सर। बच्चों को इस FRA में तो समस्या होनी ही नहीं थी, मुझे नहीं लगता कि समस्या होनी थी। प्रॉब्लम बस ये जा रही थी बच्चों की, सर यहाँ प्रेजेंट वैल्यू क्यों नहीं लिया, सर जी नहीं लेना है। ठीक है, ये क्वेश्चन या तो याद कर लो क्योंकि आएगा तो आठ नंबर का ही आएगा, या फिर मैं आपसे बोलूं कि जब वो सिर्फ पूछता ना कि FRA का इफेक्ट बताइए तब प्रेजेंट वैल्यू ले। यहाँ एक्चुअली उसका उद्देश्य क्या था, उद्देश्य ये था कि देखो भाई FRA के कारण हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट 5.94% ही आ रहा है। ठीक, अब समस्या है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की। कंपनी वांट्स, अब हेजिंग किसके थ्रू कर रहे हैं, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर। देखा, company wants to borrow after three month for six month and it afraid for interest rate rising, डर है इंटरेस्ट के बढ़ने से। But here we should take position on interest bearing security. अगर सिर्फ इंटरेस्ट रेट पर पोजीशन लेना रहता तो मैं कौन सा पोजीशन लेता, लॉन्ग। लेकिन इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी पे पोजीशन लेना तो हमें कौन सा लेना पड़ेगा, अपोजिट शॉर्ट पोजीशन। मतलब हमने क्या किया, सेल किया है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर और कितने पे, 94.15 पर। ठीक, ये एक दिक्कत है, ये भर आपको समझना है कि भाई पोजीशन लॉन्ग नहीं आएगा, पोजीशन आएगा शॉर्ट, क्योंकि आप इंटरेस्ट रेट पर नहीं ले रहे, आप ट्रेजरी बिल पर ले रहे हो। और एक समस्या है, हमें कितने सिक्स मंथ पीरियड का चाहिए एक्सपोजर। हमें सुनना ध्यान से, हमें जो इंटरेस्ट से बचत है ना, वो जो इंटरेस्ट है वो छः महीने का, पर इस क्वेश्चन में जो फ्यूचर अवेलेबल है वो सिर्फ तीन महीने पीरियड के लिए, क्योंकि मैच्योरिटी सिर्फ तीन महीने पीरियड के लिए है।
इट मीन्स अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूँ तो इंटरेस्ट जब मैं छः महीने का इंटरेस्ट निकाल रहा हूँ, छः महीने का, तो किस पे निकल रहा है? पचास लाख पे, पचास मिलियन पे छः महीने का। उस, उस इंटरेस्ट की बचत करनी है मुझे। पर समस्या है कि जब मैं इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की बात करूँगा तो बोलते तीन महीने से ज़्यादा का तो होता ही नहीं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। एक जगह छः महीने का इंटरेस्ट से मुझे सेव बचाना, हैच करना है, पर दूसरा जिसमें, जिसके थ्रू मैं हैच करना चाहता हूँ वहाँ थ्री मंथ का ही इंटरेस्ट अवेलेबल है, थ्री मंथ वाला ही बच सकता है। क्या करें सर? ये जो एक्सपोजर है ये पचास लाख इंटरेस्ट को बराबर करना है ना, तो एक काम करो आप पीरियड जो है, एक पीरियड कितना है छः महीने, एक पीरियड कितना है तीन महीने। सर पीरियड को छः महीने नहीं कर सकते कि नहीं कर सकते? पर कुछ ऐसा कर दो सर कि दोनों का इंटरेस्ट बराबर हो जाए, एक में तीन महीने का, एक में छः महीने का इंटरेस्ट है। तो इसमें जो अमाउंट है, किसमें जो तीन महीने वाले, उसमें अमाउंट डबल कर दो, अमाउंट डबल करेंगे तो इंटरेस्ट ऑटोमेटिक बराबर हो जाएगा। बात समझने की कोशिश करो आप। और सर फिर भी समझ में नहीं आ रहा है तो डिस्क्रिप्शन में जाके लेक्चर चेक करो, ठीक है। इट मीन्स मैं यही कहना चाहता हूँ कि we want six month period, हमें छः महीने पीरियड का हेजिंग करना है, पर पीरियड कितना अवेलेबल है सिर्फ थ्री मंथ, तो हम क्या करेंगे, हमारे एक्सपोजर को क्या कर देंगे, डबल कर देंगे, क्योंकि हमें कंप्लीट हेज करना है। तो हम जो बैटिंग करेंगे ना वो सौ लाख पे करेंगे, जो फिफ्टी मिलियन वो हंड्रेड मिलियंस पे बैटिंग करेंगे। अब इंटरेस्ट मेरा बराबर हो जाएगा। इंटरेस्ट को मैं हेज करना चाहता हूँ ना, इस वजह से, ठीक है। तो भाई हंड्रेड लैक्स और पचास हजार का एक कॉन्ट्रैक्ट है, तो दो हजार कॉन्ट्रैक्ट हम क्या करेंगे, सेल करेंगे, ठीक है। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया, nine point four point five percent, तो सौ माइनस फोर पॉइंट फाइव किया तो नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव हो गया सिक्योरिटी। हमारा कौन सा पोजीशन है, शॉर्ट सेल किया हमने, ठीक। और यहाँ सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, तो हंड्रेड माइनस सिक्स तो नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव। तो हमने सेल का कॉन्ट्रैक्ट किया तो सेल तो करेंगे ही नाइन्टी, और उसको काटने के लिए बाई कर देंगे इस रेट पर। सेल कर रहे हो कम में, बाई कर रहे हो ज़्यादा में, लॉस हो गया one point three five percent का, ठीक है। सेल कर रहे हो कम में, बाई कर सेल कर रहे हो ज़्यादा में, यहाँ प्रॉफिट है पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट का। अब इसका कैलकुलेशन मैं बाद में समझा रहा हूँ। Interest paid to bank, bank को हमें इतना इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा, और प्रॉफिट और लॉस ऑन, यहाँ क्या हो रहा है लॉस। अब देखना फिफ्टी थाउजेंड एक कॉन्ट्रैक्ट का, दो हज़ार कॉन्ट्रैक्ट one point three five percent से हमें लॉस है और तीन महीने का इंटरेस्ट, ऐसे फिफ्टी थाउजेंड, यहाँ हमें पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट का फायदा है, थ्री बाई ट्वेल्व। तो अल्टीमेटली हमें कितना पड़ा, five point eight five percent ही पड़ा। ये क्वेश्चन में आपको बहुत ही अच्छे से करना पड़ेगा और मैं चाहता हूँ कि ये क्वेश्चन जो आप रेगुलर क्लास से देखो, रिवीजन से तो उतने जल्दी समझ में नहीं आएगा, रेगुलर क्लास से देखोगे, ठीक है। दूसरा क्या करना, जिनके पास जिन्होंने मुझसे क्लास नहीं खरीदा होगा सर, वो डिस्क्रिप्शन में चेक करोगे तो लेक्चर डाला होगा, ठीक है।
तो कितना हो चुका है हमारा सर? हमारा FRA हो गया, ठीक है सर। उसके बाद इंटरेस्ट रेट गारंटी हो चुका है, ये भी ठीक है सर। हमारा इंटरेस्ट रेट फ्यूचर हो चुका है, यस। तो अब बात करते हैं पार्ट नंबर फोर, और वह है फाइनेंशियल स्वैप। फाइनेंशियल स्वैप, ठीक है, देखिए क्या है, yes, plain vanilla swap, two party swap quotation हम नहीं करेंगे सर। क्यों? कि इसका कोई क्वेश्चन हमारे स्टडी मटेरियल में नहीं है। मैंने डाल तो बहुत सारा दिया है क्वेश्चन रेगुलर क्लास में, पर स्वैप कोटेशंस के क्वेश्चन ही नहीं है, एग्जाम में भी नहीं आए हुए हैं और स्टडी मटेरियल में भी नहीं है, प्रैक्टिस मैनुअल में भी नहीं है। पुराने वाले पहले किसी ज़माने में आया करते थे, हालांकि मैंने रेगुलर क्लास में भाई सेफ साइड करवा रखा, आ गया तो, पर रिवीजन में ना क्या एक होता क्या रिवीजन का मतलब यार वो चीज़ें करो जो अल्टीमेट इंपॉर्टेंट है। हाँ बाई चांस आ गया तो भाई बहुत पहले हमने रेगुलर क्लास में तो किया तो याद तो आ ही जाएगा ना, ठीक है सर। तो बात करते सबसे पहले स्वैप क्या होता है, तो सुनो मेरी बात। राम, और राम को लग रहा है कि लाइबोर का रेट बढ़ेगा फ्यूचर में। सर अभी फिक्स रेट क्या है? आठ परसेंट, और राम को लग रहा है कि LIBOR floating, this is floating rate, ये फिक्स रेट, फिक्स रेट है आठ परसेंट, और राम को लग रहा है कि फ्यूचर में लाइबोर का रेट आठ परसेंट से भी ऊपर जाएगा, दस परसेंट, बारह परसेंट, ऐसा फ्यूचर में, ठीक है। तो राम क्या कर सकता है? राम ऐसा कर सकता है कि किसी से लोन ले लेते हैं, लोन, और जो पैसा लोन दे रहे हैं वो लाइबोर पे हम इन्वेस्ट कर देते हैं, ठीक। एक जगह से लोन लिया किस रेट पर? फिक्स पे, और उसको इन्वेस्ट कर दिया किस पे? लाइबोर पे। तो सोचो क्या मिलेगा सर, यहां से मिलेगा हमें क्या? लाइबोर, और सर हमें देना पड़ेगा क्या? फिक्स्ड। इट मीन्स हमें क्या ज़्यादा मिलेगा क्योंकि हमें मालूम है बढ़ने वाला है, और हम यहाँ कम देंगे तो हमें फ़ायदा ही फ़ायदा है। और हर तीन तीन छः छः माह में लाइबोर चेंज होगा, तो हर बार क्योंकि हमें ऐसा लग रहा है कि बढ़ेगा बढ़ेगा, तो सर कितना फ़ायदा है। एक जगह से उठाया सस्ते में, दूसरी जगह लगा दिया, और क्यों हम रिस्क लेने को तैयार है। हाँ लेकिन सुनो, कम हुआ तो बर्बाद हो जाओगे, पर ठीक है ना, हमको मालूम है लाइबोर बढ़ेगा, तो आते जाएगा, ज़्यादा ज़्यादा देते जाएंगे, कम कम फायदा ही फायदा।
पर इन सब चीज़ों में ट्रांजैक्शन कॉस्ट का खर्चा है। सबसे पहले लोन लोगे तो लोन लोगे एक्चुअल में तो उस पर बैंक का प्रोसेसिंग फीस वगैरह जमाने भर का। फिर जब जिसको आप इन्वेस्टमेंट करोगे, बॉन्ड्स इश्यू करोगे, आप कंपनी और बॉन्ड्स इश्यू करोगे तो उस पर भी ट्रांजैक्शन कॉस्ट। तो ये बहुत सारी समस्या है। तो क्यों ना हम किसी एक पर्सन से मिले और उससे क्या भाई आपको क्या लग रहा, मुझे राम बोल रहा मुझे तो लग रहा है कि लाइबोर बढ़ेगा, और इसको लग रहा नहीं लाइबोर नहीं बढ़ेगा भाई, फिक्स बढ़ेगा, फिक्स नहीं, फिक्स तो फिक्स ही है, लाइबोर कम हो जाएगा, फिक्स से कम हो जाएगा। तो क्या कर सकते हैं हम, इससे बोले कि, कि सुनो ऐसा है तो आप हमको दे देना लाइबोर और आप हमसे ले लेना फिक्स, टेंशन खत्म। अगर आपको ऐसा लग रहा है लाइबोर कम होगा तो आप हमको कम दे देना, हमसे ज्यादा ले लेना, हमको मालूम है, हमें पता है अच्छे से कि लाइबोर बढ़ने वाला है। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं स्वैप। क्या किसी ने किसी को लोन दिया? नहीं, बस कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अच्छा सर ये है क्या, बस कुछ नहीं भाई, बड़ा सिंपल है। एक बार रीड करें। सपोज राम को लग रहा है कि LIBOR will rise continuously in future. In order to make, in order to make profit, Ram will issue fixed rate bonds. Fixed rate bonds issue करेगा, वहां से जो पैसा आएगा उसको इन्वेस्ट कर देगा फ्लोटिंग रेट बॉन्ड्स में। In this situation Ram will receive LIBOR, LIBOR मिलेगा राम को और फिक्स पे करेगा। अगर लाइबोर राइज होता है तो प्रॉफिट होगा राम को, ये सिचुएशन है, ठीक है। But there is a problem in above transaction like operational expenses high or too much legal requirement है। In this situation Ram can enter into swap with bank. In swap arrangement Ram will pay bank fixed rate and Ram will receive from bank LIBOR. मैं बोल रहा हूँ लाइबोर मिलेगा फिक्स देके, बात खत्म। नोशनल प्रिंसिपल पे कैलकुलेशन होगा सारे के सारे। एक आध क्वेश्चन देख लें। सच टाइप ऑफ, आगे भी है थोड़ा थ्योरी पढ़ लेते हैं। Such type of swap arrangement is generic swap is called plain vanilla swap. In plain vanilla swap there are two legs होता है, एक होता है फिक्स रेट लेग और एक होता है floating rate leg. In plain vanilla swap there is a multiple time betting involve notional principal. मैंने कहा ना एक्चुअल कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं, और नेटिंग फीचर नेट में, नेट में सेटलमेंट हो जाएगा। देखिए यस क्या है जरा देख लेते हैं। सपोज अ डीलर कोट्स, ये क्वेश्चन अच्छा एग्जाम में आया हुआ है। A dealer quote all in cost for a generic swap at 8% against 6 month LIBOR. मतलब सर, मतलब सीधा फिक्स दिख ही रहा, फिक्स है eight percent versus LIBOR. Notional principal कितना है? पाँच लाख। कैलकुलेट सेमी फिक्स पेमेंट बताइए, फिक्स तो आठ परसेंट पाँच लाख का छः महीने का, तो इसमें फिक्स पेमेंट अमाउंट बताइए, बोले फिक्स बता दिए, फिक्स रेट है आठ, सिक्स मंथ लाइबोर नोशनल, तो फिक्स पेमेंट पाँच लाख का आठ परसेंट छः महीने का ट्वेंटी थाउजेंड। इसमें बताना क्या था फिक्स, मुझे समझ में नहीं आया question. Find the first floating rate payment for one above if the six month period from the effective date of swap to settlement, बोले वन एटी वन डेज ले लेना, और लाइबोर कितना हो गया सिक्स मंथ, और आपको क्या निकालना, फ्लोटिंग रेट पेमेंट निकाल सकते हो क्या आराम से, पाँच लाख इंटू छः परसेंट वन एट्टी थ्री सिक्सटी, तो ये आ गया, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ इन टू अब if the settlement is net basis, net basis all in cost का मतलब हम आपको कितना देंगे बीस हजार, आप हमें देना पंद्रह हजार सर। और अगर नेट बेसिस पे करना पड़ता है तो बताइए जो फिक्स रेट पेयर है उसको would pay to the floating rate payer, how much fix rate payer would pay. Fix rate वाला, फिक्स रेट, फिक्स वाला हमें देना है बीस और यहाँ से मिलेगा पंद्रह, तो फिक्स वाला कितना देगा बोले तो डिफरेंस निकालो, कितना पे करेगा, चार हजार नौ सौ सत्रह। कुछ था कि क्वेश्चन में? कुछ नहीं था, सिंपल, ठीक है। मेरे ख्याल से मैंने ना एक ही क्वेश्चन ले रखा है इसका, प्लेन वनीला सब कुछ था ही नहीं। अब बात किसकी करेंगे, अब बात करेंगे टू पार्टी स्वैप और फिर उसके बाद ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप खत्म ही होने वाला है बस। चलो जी, तो अब बात करते हैं प्लेन वनीला स्वैप, अब बात करेंगे two party swap. Sir two party swap मैंने एक एग्जाम्पल करवाया था आपको जिसमें मैंने ऑरेंज और एप्पल वाली बात किया था, भगवान ही जानता है कि आपको याद है कि नहीं। सर याद मान लो नहीं है तो मैं वो एग्जाम्पल फिर से नहीं करवा सकता, वो बच्चों वाला एग्जाम्पल था कि यार किसी को एप्पल खाना याद करो, पर एप्पल तो महँगा है, ऑरेंज सस्ता है, तो मैं ऑरेंज खरीद के किसी और को दे दूँ और उससे एप्पल ले लूँ, ऐसा कुछ था शायद, देख लोगे। और जिनको याद नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लेक्चर तो पक्का डाल ही दूँगा। मैं सीधा पॉइंट की बात पे आता हूँ, आपका टाइम कीमती है, मैं ख़राब नहीं करना चाहता। ये क्वेश्चन एग्जाम का है, गलतियाँ थी इंस्टीट्यूट की, गलतियाँ थी, उन गलतियों को तो मैं यहाँ ठीक करके समझा रहा हूँ। इंस्टीट्यूट ने इस क्वेश्चन में गलती की है, देखिए क्या लिखा।
बोले I am एक अमेरिकन फर्म है having its subsidiary in Japan, ठीक है, and J I is a Japanese firm having its subsidiary in US. They face the following interest rate. सुना बेटे, ये है I am और ये है जे आई। अब सुनना, I am जो है वो डॉलर भी बोरो कर सकता है जो कि फ्लोटिंग रेट पे है, और येन फिक्स में। डॉलर और येन भी हटा देता हूँ, चिंता ही खत्म ना यार, ये डॉलर और येन में कंफ्यूजन होता ना, अब ठीक है। मतलब I am को उधार मिल सकता फ्लोटिंग रेट पे भी और फिक्स रेट पे भी। फ्लोटिंग में लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट, जबकि जे आई जो है अगर वो फ्लोटिंग रेट पे उधार लेना चाहती है तो लाइबोर प्लस टू पॉइंट फाइव परसेंट। कौन सी कंपनी को फायदा है? सर I am को फायदा है किसमें? फ्लोटिंग रेट में, एब्सोल्यूट एडवांटेज। और फिक्स की बात करो तो फिक्स रेट में भी जेआई बिल्कुल बहुत अच्छी कंपनी नहीं है, उसका क्रेडिट रेटिंग बिल्कुल खराब होगा। आईएम को फायदा है फिक्स में भी, आईएम को दोनों में ही फायदा है। उधार ले लीजिए आईएम, आप तो बहुत अच्छी कंपनी है, आपको फ्लोटिंग में भी बेनिफिट है, आपको फिक्स में भी बेनिफिट है, एब्सोल्यूट एडवांटेज आपको दोनों में है। लेकिन दोनों का अगर कंपैरिजन करो कि भाई साहब इनको फ्लोटिंग में ज़्यादा फायदा है कि फिक्स में ज़्यादा फायदा है, तो आईएम को फ्लोटिंग में ज़्यादा फायदा, फ्लोटिंग में कितने परसेंट का फायदा है? सिर्फ टू परसेंट का, जबकि फिक्स में पॉइंट टू फाइव परसेंट का फायदा है। तो आईएम आपको फ्लोटिंग में ज़्यादा फायदा इन कंपैरिजन तो to fix, compare, comparative, comparative advantage है किसमें? फ्लोटिंग में। तो भाई आईएम को तो फ्लोटिंग से ही बोरो करना चाहिए। अगर यहाँ लिखा है कि आईएम बोरो करना चाहता है फ्लोटिंग पे तो खेल ही खत्म हो गया, फिर तो स्वैप हो ही नहीं सकता। पर यहाँ लिखा क्या होगा, आईएम बोरो करना चाहता है फिक्स में। हम चाहते भी यही है कि आईएम आप फिक्स में बोरो करो, फिर हम स्वैप करवा के आपको सस्ता करवा देंगे, यही होता है। यहाँ मिसप्रिंट था, मिसप्रिंट नहीं है, आईसीएआई ने गलती कर रखा था, मैंने इसको ठीक किया। IM wishes to borrow yen at fix, ओहो आईएम आपको फिक्स में नहीं फ्लोटिंग में बोरो करना था ना, आप फिक्स में। तो भाई साहब आईएम किस रेट पे बोरो करना चाहता है? फिक्स। तो जेआई किस रेट पे? फ्लोटिंग। हम अब वही समझाएँगे इनको। तो यहाँ क्या लिखा है, आईएम जो है वो एंजॉय कर रहा है कौन से रेट में? In absolute advantage in floating rate as well as fix rate, but comparative advantage in floating rate.
Therefore, IM should borrow at floating rate and JI should borrow at fixed rate and enter into swap arrangement. पहला जो बोलेगा ना, बताइए कि स्वैप अरेंज किया जा सकता है कि नहीं? स्वैप अरेंज किया जा सकता है। स्वैप अरेंज कब नहीं किया जा सकता था? अगर यहाँ लिखा रहता कि I am बोरो कर रहा फ्लोटिंग में, जो कि आईसीएआई ने लिख दिया था, जो कि गलत है, पूरी तरह से गलत है। ठीक है जी, ठीक है सर, गुस्सा मत होइए, ओके। चलो जी, यहाँ तक तो बात होगी। तो भाई बताओ कैसे स्वैप एंटर करके आप कौन सा तीर मार लोगे, जरा बताओ। तो हम बता रहे हैं कि अब हम इफेक्टिव कॉस्ट ऑफ बोरोइंग निकालेंगे। अगर हम स्वैप नहीं करते हैं तो I am आप किस रेट पे बोरो करना चाहते थे? बोले हम फ्लोटिंग फिक्स पे बोरो करना चाहते थे, तो बोले आपको चार परसेंट पड़ता। बोले हाँ। जे आई आप किस पे? तो बोले LIBOR plus two point point five, तो इस हिसाब से आपको LIBOR plus six point five percent पड़ता दोनों का मिलाकर कॉस्ट। लेकिन स्वैप करते तो फिर I am से हम चार परसेंट पे बोरो ना करवा के हम फ्लोटिंग पे बोरो करवा देते और जे आई से फिक्स पे बोरो करवा देते, तो इतना कॉस्ट पड़ता। तो साहब बच गए, आपको गेन हो गया कितने का? One point seven five percent का गेन है। पर बीच में कमीशन भी तो है पचहत्तर बेसिस पॉइंट, तो ठीक है कमीशन भी काट दिया हमने, तो भी हमको वन परसेंट का क्या हो गया गेन। कुछ लिखा नहीं है तो आधा आधा बांट लेंगे, कुछ लिखा है कि नहीं लिखा है, इक्वली बांटना है तो इक्वली बांट लेते हैं। तो इसका एक्चुअल में डिजायर्ड बोरिंग कितना था? बोले चार परसेंट, बोले चार परसेंट में तो इसको साढ़े तीन परसेंट ही कॉस्ट पड़ा। और इसका कितना था? बोले ये इसमें से तो आपको LIBOR plus two point five, two percent ही कॉस्ट पड़ा। ये वाला तो मेरे ख्याल से सबसे स्वैप का सबसे सिंपल क्वेश्चन होता है, इसमें बिल्कुल दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और सर दिक्कत जा रही है, कॉन्सेप्ट हमको डीप में समझना है तो डिस्क्रिप्शन ठीक है सर, बात समझ आ गई। और एक क्वेश्चन ले ले, यस एक अच्छा वाला क्वेश्चन ले रहे हैं, ये लो भाई, अच्छे से पढ़ना क्वेश्चन को। लिखा A incorporation and B incorporation intend to borrow. साहब ए इनकॉर्पोरेशन को बोरो करना है डॉलर टू लाख और बी इनकॉर्पोरेशन को बोरो करना है टू लाख डॉलर के बराबर येन, येन बोरो करना है, और एक डॉलर एक सौ बीस येन के बराबर है तो उसको येन बोरो करना है दो सौ चालीस लाख। ठीक, For a time horizon one year the prevalent interest rate. A incorporation को क्या बोरो करना है? डॉलर, और बी इनकॉर्पोरेशन को येन। और स्वैप में क्या करवा करते हैं हम लोग, हम ए इनकॉर्पोरेशन जिसको डॉलर बोरो करना है हम उससे डॉलर बोरो नहीं करवाएँगे, उससे हम येन बोरो करवा लेंगे। ये तो होता है स्वैप। अगर जो चीज चाहता है वही बोरो कर लिए तो फिर स्वैप का का खत्म, फिर खेल ही खत्म हो गए। आगे बढ़ते हैं। They enter into a currency swap under which it is agreed that B incorporation will pay incorporation 1% over the yen loan, which the latter will have to pay as a result of the agreed currency swap, whereas A incorporation will reimburse interest to B incorporation only to the extent of 9%. Sir क्या क्या बोला आपने, मैं खुद समझ नहीं पाया। Keeping the exchange rate invariant, quantify the opportunity gain or loss component of the ultimate outcome resulting from the design currency swap. अगर मैं सिर्फ डायग्राम बनाऊं ना तो बड़ा सिंपल है। देखो ए इनकॉर्पोरेशन, आपको डॉलर चाहिए ना, हम आपसे डॉलर बोरो नहीं करवाएँगे, येन बोरो कराएँगे पाँच परसेंट, तो आपको बाहर कितना देना पड़ेगा, पाँच परसेंट। और बी इनकॉर्पोरेशन आपको हम आपको येन चाहिए ना, हम आपसे डॉलर बोरो करवा लेंगे, तो आपको बाहर कितना देना पड़ेगा, दस परसेंट। यहाँ तक ठीक है। और सर कौन किसको कितना देगा ये लिखा हुआ है। बोले बी इनकॉर्पोरेशन पे करेगा A incorporation, B incorporation, B incorporation pay करेगा ए इनकॉर्पोरेशन कितना, बोले जितना येन लोन ले रहा है ये पाँच परसेंट, उससे एक परसेंट ज्यादा, मतलब छह परसेंट। और बोला ए इनकॉर्पोरेशन को ए इनकॉर्पोरेशन रिम्बर्स करेगा बी को कितना, नौ परसेंट। बस कैश आउटफ्लो कैश इनफ्लो कर लो, कितना जा रहा पाँच जा रहा, और कितना जा रहा नौ जा रहा, पर आ कितना रहा छः, तो आठ परसेंट ही पड़ा इसका कॉस्ट। इधर कितना जाएगा दस ये जाएगा, छः ये जाएगा, नौ, तो कितना बढ़ेगा सात परसेंट कॉस्ट पड़ा। सीधी सीधी सिंपल। अगर मुझे ऐसे निकालना तो मैं ऐसे निकाल लूँगा। और दिख रहा है कि यार वैसे तो नौ परसेंट कॉस्ट पड़ा था, पर आठ परसेंट पड़ा तो फायदा एक परसेंट का। वैसे इसको कॉस्ट कितना पड़ा था आठ सात, तो इसको भी एक परसेंट का फायदा, दोनों के एक परसेंट का फायदा। पर ऐसा नहीं, इसमें जो प्रेजेंटेशन है वो अमाउंट में निकालना, तो अमाउंट में निकाल लेते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं, प्रेजेंटेशन कैसे होगा। सबसे पहले बात किसकी करेंगे, ए इनकॉर्पोरेशन। ए इनकॉर्पोरेशन उधार लेगा, क्या उधार लेगा, येन। हालाँकि इसको येन की जरूरत नहीं है, ये येन उधार लेकर बी को ट्रांसफर कर देगा, तो वही काम होगा। बात किसकी करेंगे, ए इनकॉर्पोरेशन लोन लेगा बैंक से 240 लाख येन ले लिया, किसको दे देगा, बी को दे देगा, तो गया 240 लाख येन। पर बी से भी आएगा डॉलर दो लाख, भाई वो भी तो उधार लेके हमको देगा ना, तो बी से आ गया डॉलर दो लाख। ये कब की बात हो गई, ये आज की बात हो गई। एक साल बाद जिससे येन लिया था उसको देना भी तो पड़ेगा इंटरेस्ट पाँच परसेंट, इंटरेस्ट जाएगा बैंक वाले को, पर उधर से भी आएगा येन में इंटरेस्ट छः परसेंट, और हमें देना पड़ेगा, याद करो दो लाख का नौ परसेंट देना पड़ेगा लिखा था, तो उस हिसाब से कैश आउटफ्लो एक तो डॉलर अठारह हजार जाएगा और येन भी हमारा जा रहा है, लेकिन हमें उसे कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, डॉलर में। एक क्वेश्चन बच्चों का आया था, सर डॉलर को येन में कन्वर्ट कर लो ना, ये करेंसी अलग है, ये करेंसी अलग है, अब डॉलर को येन में कन्वर्ट करे कि येन को डॉलर में कन्वर्ट करे, तो आप देखो ए इनकॉर्पोरेशन क्या बोरो करना चाहता था, डॉलर, तो यहाँ पूरी बात डॉलर की होगी, इसको डॉलर में कितना कॉस्ट पड़ रहा है। तो हमने जो येन का कैश आउटफ्लो उसको 120 से डिवाइड किया, 18 माइनस दो हज़ार, तो इसको डॉलर सिक्सटीन थाउजेंड कॉस्ट पड़ा टोटल। पर अगर ये स्वैप नहीं करता तो दो लाख इंटू नौ परसेंट अठारह हज़ार डॉलर कॉस्ट पड़ रहा था, जो कि अब सोलह हज़ार। तो बोलो इसको कितने का फायदा हो गया, दो हज़ार डॉलर का प्रॉफिट हो गया ए इनकॉर्पोरेशन को। ये प्रेजेंटेशन दिखाना पड़ेगा आपको। अब बात करते हैं किसकी, बी इनकॉर्पोरेशन की। आज क्या होगा याद करो सर, आज तो लोन लेना, मैं बी इनकॉर्पोरेशन इधर वाला ना, डायग्राम पे जाओगे ना तो आपको समझ में जाएगा। ये वाला सर डॉलर उधार लेना पड़ेगा दस परसेंट से, ठीक है, ये ले लिया डॉलर उधार लिया और हमने सर ए को दे दिया और सर उधर से आ भी गया दो सौ चालीस लाख, यहाँ तक कोई समस्या नहीं है, ठीक है सर। अब इंटरेस्ट तो सर दो लाख पे मैं बी है ना, मुझे दो लाख पे दस परसेंट देना पड़ेगा, दिया बीस हज़ार, और सर उधर से आएगा नौ परसेंट, यस अठारह हज़ार, और सर मुझे भी तो उधर से आया, मुझे भी तो देना पड़ेगा, यस इंटरेस्ट पेड चौदह लाख चालीस हज़ार। अब यहाँ हमें येन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो चौदह लाख चालीस हज़ार, दो हज़ार डॉलर इंटू एक सौ बीस, ये ज़्यादा है ना दो हज़ार डॉलर, तो उस हिसाब से सोलह लाख अस्सी हज़ार येन कॉस्ट पड़ रहा है। और इंटरेस्ट विदाउट स्वैप कितना पड़ रहा था, उन्नीस लाख बीस हज़ार, तो हमें फ़ायदा कितने का हो गया ये दो लाख चालीस हज़ार, ठीक है, ठीक है सर, अच्छा क्वेश्चन था ये, हाँ जी अच्छा क्वेश्चन तो है ये। अब बात किसकी करेंगे, और एक पार्ट बचा हुआ, टोटल मिलाकर मुझे चार पार्ट करवाने थे। प्लेन वनीला स्वैप मैंने करवा चुका हूँ आपको, इसके अलावा टू पार्टी स्वैप ये भी हो गया, मैं आपको नहीं करवाऊंगा स्वैप कोटेशन। और अब क्या चल रहा है हमारा, overnight index swap. Overnight index swap है क्या सर? कुछ नहीं है भाई, वैसे ही है, फिक्स देंगे फ्लोटिंग लेंगे, लेकिन जो है फ्लोटिंग जो लोगे ना वो माइबोर होगा, डेली कंपाउंडेड बेसिस पे हो, बाकी और कुछ नहीं। Overnight index swap just like plain vanilla swap in which one party is fixed rate payer and other party is floating rate payer but MIBOR. और माइबोर जो होता है वो सब्जेक्ट टू डेली कंपाउंडिंग होता है, कुछ नहीं है, फिक्स देना है और माइबोर लेना है, दैट्स इट। क्वेश्चन है वो कर लेते हैं, खत्म कर देगा।
क्या लिखा है जरा क्वेश्चन में देखते हैं। लिखा है derivative bank entered into plain vanilla swap through overnight index swap. ठीक है, ऑन अ प्रिंसिपल कितना है 10 करोड़, एग्री टू रिसीव माइबॉर, मतलब डेरिवेटिव बैंक पे करेगी फिक्स किससे, स्वैप बैंक से, और रिसीव क्या करेगी माइबॉर। ठीक है, the swap was entered into second August 2010, was to commence on third August for a period of 7 days, और रेट ऑफ इंटरेस्ट दिख रहा है 7.7, 8.15, 8.12, 7.98 और ये ठीक है। If derivative bank and bank receive 317 on a net, मतलब जो इसको रिसीव हो रहा ना वो 317 ज़्यादा हो रहा है, ज़्यादा माइबोर रिसीव हो रहा है ना, ठीक है। Calculate fix rate and interest under both the, चलो बोले ये पूछ रहा ये फिक्स, तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले हमें क्या फिक्स निकाले कैसे, फिक्स का रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं मालूम, पर हमें क्या ये पता है यस, तो हम ये वाला अमाउंट निकाल लेते हैं और ये जो अमाउंट निकालेंगे इसमें से हम माइनस कितना कर देंगे, 317 माइनस कर देंगे। मतलब सर यहाँ 317 एक्स्ट्रा मिल रहा है, मतलब यहाँ हमें जो पे करना पड़ेगा वो 317 कम करना पड़ेगा, सीधी सी बात यही हुई, ठीक है। तो सर पहले ये हम क्या निकल रहे हैं, हम माइबोर का कैलकुलेट कर लेते हैं पूरा, ठीक। 1000 रेट क्या है पहला 7.75%, एक दिन का इंटरेस्ट निकलेगा, ये आ गया, और फिर इस प्रिंसिपल में ये ऐड हो जाएगा तो यहाँ आ जाएगा, और फिर यहाँ एक दिन का इंटरेस्ट निकलेगा। इसको मैंने शॉर्टकट में कैलकुलेटर में करने का बताया था आपको। पहले लिखे 10 करोड़ कैलकुलेटर में और उसको एम प्लस में डाल दो, डाल दिए। फिर से लिखो 10 करोड़ into seven point seven five percent divided by तीन सौ पैंसठ, जो आया एम प्लस में वो आया ये। फिर एम आर सी करोगे तो ये वाला फिगर आ जाएगा into eight point one five percent divided by तीन सौ पैंसठ, फिर एम प्लस करो तो ये आ गया, फिर एम आर सी करो तो ये वाला फिगर आ जाएगा into eight point one two percent divided by तीन सौ पैंसठ, एम प्लस करो तो ये आ गया, फिर एम आर सी करो तो ये आ गया, ठीक। बस आपको बस ये कैलकुलेशन, ये इंटरेस्ट इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करना है। एक बात का विशेष ध्यान देना है, सैटरडे होगा तो आपको 2 दिन का इंटरेस्ट एक साथ लेना पड़ेगा, मतलब यहाँ सैटरडे और संडे 2 दिनों का इंटरेस्ट लेना पड़ेगा। जो डिवाइडेड बाय 365 करते थे ना, अब होगा इंटू टू बाय तीन सौ पैंसठ, ठीक है सर, यहाँ जाएगा। इस तरह से टोटल इंटरेस्ट कितना है 153740।
One five three seven four zero, ये कौन सा लाइबोर। तो फिक्स जो देना वो कम ही देना पड़ेगा, इसमें से माइनस कितना करोगे हम, तीन सौ कितना था भाई, तीन सौ सत्रह माइनस कर देना, तो ये आ जाएगा। डेरिवेटिव बैंक रिसीव्ड तीन सौ सत्रह और net settlement, it means received leg is more than paying leg. Receive leg हमको पता है ये ज़्यादा होना चाहिए किससे, पेइंग से, तो ये फिक्स का आ गया। और दिस डिवाइडेड बाय दस लाख, ये सात दिन का स्वैप है, तो पर एनम बेसिस पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया, आठ परसेंट। अच्छा क्वेश्चन है। सैटरडे को दो दिन का इंटरेस्ट और एक साल में मैंने तीन सौ पैंसठ दिन एज्यूम किया हुआ, तो हमारा स्वैप खत्म हुआ, एफ आर ए खत्म, इंटरेस्ट रेट गारंटी खत्म, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर खत्म, फाइनेंशियल स्वैप खत्म, चार चीज। अब बात करेंगे कैप, कॉलर एंड फ्लोर की। ठीक, स्वैप प्राइसिंग एंड वैल्यूएशन हम नहीं करेंगे, तो बस दस पंद्रह मिनट का काम बाकी है, खत्म। ठीक है जी, ठीक। चलो जी, last part, part number five, interest rate cap, collar, floor. अगर मैं बोलूं कैप क्या है, कैप है कॉल ऑप्शन की तरह। मतलब, मतलब साहब इसमें ऐसा होता है कॉल ऑप्शन की तरह, इसका मतलब अगर ऊपर गया तो एक्सरसाइज, प्राइस के बढ़ने का डर, मैं आपको याद है ना आपको, हाँ सर, हमें ऐसा लगता है कि प्राइस बढ़ेगा। If any person wants to borrow, भैया बोरो कर रहे हैं तो डर किस बात का है कि हमें रेट ऐसा लग रहा है कि बढ़ेगा, तो भाई इस रेट से बढ़ने के लिए हम Interest Rate Cap खरीद सकते हैं। Interest Rate Cap right but not obligation to borrow certain amount at specified rate on maturity date. मतलब होता क्या है, कुछ नहीं, कॉल ऑप्शन की तरह है, अगर रेट बढ़ेगा, रेट बढ़ेगा तो हम एक्सरसाइज करेंगे, हालाँकि इसके लिए प्रीमियम देना पड़ता है। रेट बढ़ेगा तो हम एक्सरसाइज करेंगे, रेट नहीं बढ़ेगा तो लैप्स, प्रीमियम जाएगा तो जाएगा। This is call option, कुछ नहीं। फ्लोर क्या होता है? फ्लोर की कुछ नहीं, हमें ऐसा लग रहा है कि रेट कम होगा तो पुट ऑप्शन, पुट ऑप्शन का मतलब फ्लोर। रेट गिरेगा तो पुट एक्सरसाइज, इंटरेस्ट रेट गिरेगा तो पुट एक्सरसाइज। इसके लिए भी क्या देना पड़ता है, प्रीमियम एडवांस में देना पड़ता है। तो अगर हमको इन्वेस्ट करना है तो हमें डर है कि रेट कहीं गिर ना जाए, तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम इंटरेस्ट रेट फ्लोर खरीद सकते हैं, फ्लोर खरीद सकते हैं, फ्लोर बेचा भी जाता है ना। अब floor is a right but not obligation to invest a certain sum of, ये सब सारी कहानी है, बुक के लैंग्वेज है। ये पुट ऑप्शन, कैप मतलब कॉल ऑप्शन, फ्लोर मतलब पुट ऑप्शन। अगर मैं कैप खरीदता हूं तो मतलब मैं ऑप्शन एक्सरसाइज करूंगा जब रेट बढ़ेगा।
रेट गिरा तो लैप्स। फ्लोर खरीदता हूँ तो जब रेट गिरेगा तो मैं एक्सरसाइज करूँगा, और जब उससे ऊपर गए, स्ट्राइक प्राइस से ऊपर गया तो लैप्स। फ्लोर में बेच भी सकता हूँ, कैप में बेच भी सकता हूँ, वो अब कंफ्यूज हो जाओगे नहीं तो चलो मैं समझा रहा हूँ। कॉलर क्या होता है, एक स्ट्रेटजी बना रहा है। अब सुनना ध्यान से, क्या स्ट्रेटजी बन रही है। हमको ऐसा लग रहा है कि रेट बढ़ेगा, क्या खरीदे, कैप। ठीक है, कैप में क्या देना पड़ता है, प्रीमियम। खरीद रहे हो तो प्रीमियम देना पड़ेगा। जब आपको लग ही रहा है कि रेट बढ़ेगा, आप कैप खरीद रहे हो, प्रीमियम दे रहे हो किसी और को, तो भाई एक काम करो ना, जब पक्का है कि रेट बढ़ेगा तो फ्लोर बेच दो। सामने वाला कब एक्सरसाइज करेगा, जब रेट गिरेगा, और उससे प्रीमियम वसूल कर लो। हमको मालूम है रेट गिरेगा ही नहीं। बात समझ रहे हो ना, कि स्ट्रेटजी बना रहे हो। जब आपको पता है कि यार बढ़ने वाला है तो कैप, ठीक है, कैप आपने क्या किया, खरीदा, तो बदले में प्रीमियम जो जाएगा तो उसकी रिकवरी के लिए फ्लोर बेच दीजिए। भाई सामने वाला एक्सरसाइज करेगा, जब रेट गिरेगा तो भाई हमें देना पड़ेगा पे ऑफ, कोई शक नहीं। वही यहाँ एक स्ट्रेटजी बना जिसका नाम हमने क्या रखा, कॉलर। अगर आप कैप खरीदते हो तो आपको उम्मीद है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, बढ़ेगा, प्रीमियम पे करना पड़ेगा, और इस प्रीमियम की रिकवरी के लिए हम फ्लोर क्या करेंगे, बेचेंगे, sell floor. If we buy cap at higher strike price and sell floor at lower strike price. ठीक है, ये तो स्ट्रेटजी है, तो ऐसा कुछ होता है, ये तो अब मैं इतना समझा नहीं सकता। और इस स्ट्रेटजी को क्या बोलते हैं हम, कॉलर। ठीक है, दो क्वेश्चन है टोटल हमारे स्टडी मटेरियल में, दो मेरे प्यारे क्वेश्चन है, इसके अलावा और भी एक आध क्वेश्चन होगा, पर दो क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन है, इसलिए मैं वो करवा रहा हूँ। X Y Z issue ten million floating rate loan. अब यार हद तो तब हो जाती है, बच्चों का ये कहना है सर ये इश्यू शब्द लिखा है, इसका मतलब आप लोन दे रहे हो कि ले रहे हो। बड़ी अजीब सी बात है, इश्यू शब्द लिखा है, इश्यू कर रहे हैं लोन, सर इसका मतलब लोन दे रहे हैं। भाई अब छोड़ो ना यार, आगे बढ़ोगे बात समझ में आएगी। इश्यू का मतलब बॉन्ड्स इश्यू कर रहे हैं, लोन ले रहे हो ना भाई, बॉन्ड्स इश्यू कर रहे हैं, लोन लिखा है। अच्छा कितने का, pound ten million floating rate loan on first July 2013 with resetting of coupon rate every six month equal to LIBOR plus fifty basis point, LIBOR plus point five percent. ठीक, X Y Z interested in collar strategy by selling a floor. Sell collar strategy, floor sell कर रहा है और कैप क्या कर रहा है, बाय कर रहा है। ये क्या है, इतने पे लोन है, ये लोन आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा।
ठीक है। X Y Z buy three years cap, cap buy किया है, कैप बाय किया है और फ्लोर सेल किया है, सेल किया, ठीक है, and sell three years floor as per the following detail. Principal amount है ten million, six month LIBOR four percent, four percent मतलब सामने वाला कब एक्सरसाइज करेगा, जब चार परसेंट से नीचे जाएगा। और सात परसेंट किसके लिए, कैप, मतलब कब, जब सात परसेंट से ऊपर जाएगा तो हम एक्सरसाइज करेंगे बस। और हमें बैंक वाले जिससे हमने हमने बॉन्ड्स इश्यू किया उनको इंटरेस्ट देना पड़ेगा लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट, यहाँ तक ठीक है। और क्योंकि मेरा प्रीमियम जा रहा है कैप पे और फ्लोर पे रिसीव हो रहा है, तो उनका ये कहना प्रीमियम मिला, प्रीमियम गया, प्रीमियम मिला, ये दोनों इक्वल है तो उसको भूल जाओ, प्रीमियम प्रीमियम कट। निकालना क्या, effective interest paid out at paid out at each reset date, interest कितना जाएगा और डेट बता दिया है और उस दिन लाइबोर का रेट ये होगा वो बताया है, ठीक है। तो एक बार लिख लें क्या, यस, ये डेट है और ये लाइबोर का रेट है, ये मैं टेबल बनाना पड़ेगा ऐसा, लोन अमाउंट है इतना और डेट है ये। कैप कब एक्सरसाइज होगा, सेवन परसेंट से ऊपर, फ्लोर कब एक्सरसाइज होगा, सामने वाला कब एक्सरसाइज करेगा, फोर परसेंट से नीचे। मुझे दस लाख पर लोन देना पड़ेगा, कितना, लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट, और लाइबोर का रेट ये दिया हुआ है, कहाँ दिया हुआ है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर लाइबोर ये होता है तो मुझे बैंक वाले को, मतलब बॉन्ड्स इश्यू जो किया उस पर LIBOR plus point five interest देना पड़ेगा, तो सब में मैंने पॉइंट फाइव परसेंट जोड़ लिया। अब बस एक दिक्कत है, वैसे तो मैं छः छः माह का कैलकुलेशन कर लेता, सीधी सी बात है, पर आईसीएआई ने डेज कैलकुलेट किया 184 डेज, तो एक साथ से आप इकतीस दिसंबर तक गिन लीजिए 184 आएगा, और फिर वहां से तीस छः तक गिनोगे 181 आएगा। तो उन्होंने डेज के हिसाब से कैलकुलेट किया। सबसे पहले ये देखो कि बैंक वाले को कितना बॉन्ड्स जो इश्यू किया उस पर कितना पेमेंट करना पड़ेगा, तो निकाल लीजिए 6.5% किस पे, 10 मिलियंस पे, कितने दिन का, 184 डेज का, तो ये आ गया। ये मुझे जिन पे जो मैंने बॉन्ड्स इश्यू किया ना उस पे मुझे इतना इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, कोई शक नहीं, ये तो हो गया, ठीक है। अब सवाल ये है कि हमारा कैप एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा, सामने वाले का फ्लोर एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा, ये देखना पड़ेगा। और इसके लिए मुझे ये वाला रेट नहीं देखना, मुझे ये वाला देखना। आईसीएआई ने एक बार यहाँ गलती किया था, उन्होंने ये वाला रेट, ये मुझे नहीं देखना है, ये वाला देखना है। छः हुआ तो क्या दोनों लैप्स? यस। सात हुआ तो क्या एक्सरसाइज नहीं, अभी भी लैप्स। पांच हुआ तो क्या अभी भी लैप्स? यस। 3.75 पे सामने वाला फ्लोर एक्सरसाइज करेगा और हमें देना पड़ेगा।
निकाल लेते हैं कितना डिफरेंस आ रहा है, पॉइंट टू फाइव परसेंट छः महीने का निकालोगे तो इतना आ जाएगा। ठीक है, ये हमें देना पड़ेगा, मतलब ये तो देना पड़ेगा बैंक वाले को और फ्लोर एक्सरसाइज पे ये देना पड़ेगा, तो इन दोनों को प्लस करोगे तो ये आ जाएगा। ठीक, और अगर थ्री पॉइंट तो भी फ्लोर एक्सरसाइज होगा, ये देना पड़ेगा, और सर अगर फोर पॉइंट तो फिर लैप्स हो जाएगा। तो टोटल करोगे तो इतना हमारे पास से पैसा जा रहा है, इतना। टोटल डेज कितने हैं, वन जीरो। तो इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो, मतलब हमें पर एनम निकालना पड़ेगा। तो इतना इंटरेस्ट जा रहा है कितने पे, इतने पे कितने दिन का, वन जीरो नाइन, तो तीन सौ पैंसठ दिन का कितना आंसर कितना जाएगा, फाइव पॉइंट फाइव फोर परसेंट। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है और इसमें गलतियां हुई है, सी हमारे इंस्टीट्यूट ने गलतियां किया है, पर ठीक है बाद में उन्होंने ठीक भी कर लिया था। और एक क्वेश्चन है ये वाला लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का, उसके बाद बाय बाय। अच्छा, और आपको टेस्ट, चलो ये क्वेश्चन कर लेते हैं उसके बाद बात करेंगे। लिखा हुआ एक्स वाई जेड बोरो पंद्रह million six month LIBOR plus ten percent, भाई बोरो किया लाइबोर प्लस टेन परसेंट, ठीक ठीक। तो कंपनी को ऐसा लग रहा है कि लाइबोर बढ़ेगा, हाँ पक्की बात है। तो ये hence it proposes to buy a cap, सिर्फ ये कैप खरीद रहे हैं, बढ़ेगा तो एक्सरसाइज। स्ट्राइक प्राइस कितना, आठ परसेंट, मतलब आठ परसेंट से ऊपर हुआ तो हम कैप एक्सरसाइज कर लेंगे। द लमसम प्रीमियम देना पड़ रहा है one percent for the entire reset period और फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, seven percent. The actual position of LIBOR during the fourth और लाइबोर ये हो गया, बोले चार पीरियड होना चाहिए, वन टू थ्री फोर, उसने तीन पीरियड का बताया, ठीक है कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि यहाँ चौबीस मंथ लिखा है ना, छः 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 चौबीस month. You are required to show how far interest rate risk is hedged through cap option. For calculation workout figure at each stage up to four decimal points and amount nearest to pound it should be, ठीक है। सबसे पहला काम है प्रीमियम, एक परसेंट जा रहा है, लोन अमाउंट कितना है, पाउंड पंद्रह लाख का वन परसेंट, एक लाख पचास हजार पाउंड। अब ये एक लाख पचास हजार जो पाउंड है प्रीमियम, वो एक साथ जा रहा, मतलब वो हर छः छः महीने का है, मतलब फर्स्ट सिक्स मंथ का भी यही इसी में है, मतलब सर ये छः महीने छः महीने छः महीने छः महीने डिवाइडेड बाय फोर कर सकते हैं कि तो हर पीरियड का हमें प्रीमियम निकल जाएगा, यस, पर उसमें time value of money ignore हो रहा है, तो डिवाइडेड बाय फोर ना करके हम प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर से डिवाइड कर देंगे। जैसे हम लीजिंग में क्या करते थे, इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट निकालते थे। सर इसके विषय में समझाओगे कि ऐसे नहीं समझा सकता, आप रेगुलर क्लास चेक करोगे, क्योंकि मैंने फिर एक्स लेके पूरा डेरिवेशन किया कि किस तरह से होगा करके। यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, सात परसेंट, तो उसको मैंने साढ़े तीन परसेंट लिया, छः महीने का चार किस्त निकालना है, तो ये इंस्टॉलमेंट निकल गया प्रीमियम। इसको बोलते हैं एमोर्टाइजेशन। प्रीमियम का एमोर्टाइजेशन करना पड़ेगा आपको चार साल में। तो एमोर्टाइजेशन कितना कितना होगा, बोले एक लाख पचास हज़ार, इस तरह से ये एमोर्टाइजेशन होगा। पहले पीरियड में इतना प्रीमियम, दूसरे पीरियड का इतना प्रीमियम, तीसरे पीरियड का इतना प्रीमियम, यहाँ तक होगा। पूछ क्या रहा है, वो पूछ रहा है कि बताइए आप हेज किस तरह से करोगे। अब दो प्रेजेंटेशन, एक है मेरा प्रेजेंटेशन, एक है आईसीएआई का। सर सबसे पहले आप अपना प्रेजेंटेशन बताओगे कि अगर मैं अपना बताऊं तो सीधी सी बात है, जैसे मैंने करवा रखा था पिछली बार, तीन ही पीरियड बोला है, ठीक है। कैप कब एक्सरसाइज होगा, आठ परसेंट से ऊपर। लोन अमाउंट कितना है, पंद्रह मिलियंस। तो लाइबोर हो गया नौ, साढ़े नौ, दस, लेकिन मुझे बैंक वाले जिससे मैं उधार ले रहा हूँ दस परसेंट एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, उन्नीस, तो टोटल लोन आ जाएगा मेरा इतना। अब सवाल यह है कि एक्सरसाइज होगा कि नहीं, आठ से ऊपर है भाई, एक्सरसाइज होगा तो इतना मिलेगा और यहाँ वन पॉइंट फाइव परसेंट मिलेगा और यहाँ टेन परसेंट मिलेगा सिक्स मंथ का, और प्रीमियम भी जा रहा है मेरा। तो टोटल मिलाकर एक तो ये पैसा जा रहा है, एक ये जा रहा है, लेकिन ये मेरा मुझे मिल जाएगा। तो टोटल मेरा इफेक्टिव इंटरेस्ट ये गया, ये गया, ये गया, तो टोटल मिलाकर मुझे इतना पड़ा। It means मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ, अगर अगर सुना ध्यान से, अगर मैं कुछ नहीं करता, मैं कैप वैप नहीं खरीदता तो मुझे इंटरेस्ट इतना पड़ रहा है, लेकिन कैप खरीदने के कारण मुझे इंटरेस्ट इतना पड़ रहा है, तो टोटल इंटरेस्ट कितना हैज हो गया, इतना हैज हो गया। ये सिंपल प्रेजेंटेशन। आईसीएआई ने क्या कर रखा, उन्होंने कहा ये पंद्रह मिलियन है, उन्होंने कहा हम ऐसा नहीं करेंगे, ये बताओ कि लाइबोर कितना हो गया, हमने कहा इतना हो गया। तो बोले एडिशनल इंटरेस्ट कितना आ जा रहा है, आठ परसेंट से ऊपर जा रहा है कि हमने कहा हाँ जी एडिशनल इंटरेस्ट इतना आ जा रहा है। और बोले जितना एडिशनल जा रहा है उतना तो कहीं और से आ रहा है, एक्सरसाइज हो जाएगा, तो जो जा रहा है वो तो बच जाएगा आपका, ठीक है भाई, पर बोले प्रीमियम तो जाएगा ही जाएगा। तो अल्टीमेटली आपका जो है, अगर आप इसमें नहीं पड़ते तो आपको जो इतना देना पड़ता एडिशनल इंटरेस्ट, लेकिन अब इतना ही देना पड़ रहा है कैप की वजह से, तो उस वजह से आपने कितना इंटरेस्ट सेव कर लिया। ये ये प्रेजेंटेशन मुझे बहुत खास पसंद नहीं आया, पर ठीक है मैंने दोनों करवा दिया।
ठीक है जी। तो सर ये ख़त्म? यस, ख़त्म। अब क्या है, अगला चैप्टर फॉरेक्स होगा। ये चैप्टर में थोड़ा सा टाइम लग गया था, वजह मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ। इसका रिवीजन करोगे, इसका टेस्ट पेपर अगली बार आएगा। अभी जो डिस्क्रिप्शन में चेक करोगे तो आपको क्या-क्या मिलेगा, एक तो नोट्स मिलेगा ये वाला, ठीक है सर, और इसके अलावा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक टेस्ट पेपर भी होगा। वो टेस्ट पेपर अगर आप इस लायक, आपको ऐसी इच्छा हो रही कि नहीं यार टेस्ट देना और हमें फीडबैक भी चाहिए सर से, तो साहब टेस्ट पेपर लिखिए और व्हाट्सअप नंबर उसी डिस्क्रिप्शन में देख दे देता हूँ मैं, तो उसी व्हाट्सअप पे आप अपना टेस्ट पेपर फ़ोटो लेकर मुझे सेंड कीजिए, मैं चेक करके बताऊँगा आपको कि क्या है। नाम और सिटी का नाम, ये दो चीज़ आप पक्का पक्का लिखोगे, ठीक है। तो अगला चैप्टर फॉरेक्स का करेंगे और उसमें भी हम क्लास नोट्स जो होगा ना उसी के थ्रू काम करेंगे। और जो जो टॉपिक थोड़े से मुश्किल है उसका मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक पक्का दिया होगा, तो वो वीडियो आप देख लोगे डिटेल में अगर देखना होगा तो, ठीक है। Thank you so much, bye bye.